क्या हाल चाल है आप सभी के? Good morning to all of you. फटाफट बताओ क्या आप लोग मुझे सुन पा रहे हैं? जल्दी से बताइए स्टूडेंट, <clears throat> क्या आप लोग मुझे सुन पा रहे हैं? क्या आप लोग मुझे सुन पा रहे हैं? लक्ष्य, अरफान, वर्षा, संध्या, गरिमा, ओके, तो शुरू करें आज का session. Well done. आप सभी जानते हैं स्टूडेंट कि अनअकैडमी आज इंडिया में UPSC CSE की तैयारी का सबसे बड़ा platform है। अगर आप अनअकैडमी को सब्सक्राइब करते हो या अनअकैडमी का Subscription लेते हो तो मेरे साथ साथ इंडिया के टॉप एडुकेटर से पढ़ने का आपको मौका मिलेगा। Ethics case studies marathon session है। Marathon session का मतलब तीन घंटा, थ्री आवर्स का ये session होगा और आप जानते हैं वन ट्वेंटी मार्क्स का वेटेज है, एक सौ बीस मार्क्स का वेटेज है case studies का आपके gs paper 4 में। ओके, तो ऐसा जबरदस्त session ये होने वाला है ना आपको, जो case studies आपको आज की क्लास के बाद लगेगा यार कुछ भी नहीं है, ये तो एक सौ बीस नंबर यूपीएससी ने ऐसे ही फ्री में दे दिया आपको, लेकिन प्रैक्टिस करना पड़ेगा। तो सबसे पहले मेरे बारे में जान लो। मेरा नाम है Naveen Tanwar, six year of teaching experience है, सिक्स टाइम मेंस इंटरव्यू का एक्सपीरियंस है, मंथली करंट अफेयर मैगजीन का एडिटर रहा हूं, ज्योग्राफी से मास्टर्स किया है और ज्योग्राफी से ही यूजीसी नेट और जेआरएफ दोनों क्वालिफाइड हूं। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है Unacademy underscore Naveen Tanwar. तो लिख देता हूं मैं ताकि आपको ज्वाइन करने में आसानी रहे ढूंढने में, Unacademy underscore Naveen Tanwar. इस टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं क्योंकि यहीं पे आपको पीडीएफ्स मिलने वाली है, यहीं पे मेरी सारी क्लासेस के नोटिफिकेशंस आपको मिलने वाले हैं। और Subscription लेने जा रहे हो उससे पहले आपका कोई भी डाउट है तो आप इस टेलीग्राम चैनल पे मुझे मैसेज कर सकते हैं। रेगुलर अपडेट्स के लिए आप मुझे अनअकैडमी ऐप पर कम्युनिटी पर फॉलो कर सकते हैं। ये जबरदस्त ऑफर है, पंद्रह जुलाई तक का ये ऑफर है, पंद्रह जुलाई। तो ऑफर क्या है कि अनअकैडमी कॉम्बो सब्सक्रिप्शंस पे आपको फिफ्टीन परसेंट का डिस्काउंट है, पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट कॉम्बो पे है। कॉम्बो का मतलब आपका ऑप्शनल और जीएस जिसमें आप दोनों एक साथ लेते हो। तो डिस्काउंट के बारे में बात कर लेता हूं, या तो आप प्लस ले सकते हो या आप आइकॉनिक Subscription ले सकते हो। तो प्लस में आप देख सकते हैं अगर आपने 18 महीने वाला Subscription लिया तो 79,593 वाला आपको 67,655 में पड़ेगा। यहां आपकी लगभग बारह हजार रुपए की बचत है। सेम ऐसे ही 18 महीने वाला अगर आप आइकॉनिक लेते हो निन्यानवे हजार पांच सौ पच्चीस वाला आपको छियासी हजार नौ सौ पांच में पड़ेगा। यहां लगभग साढ़े बारह हजार रुपए की आपको बचत है। लेकिन करना क्या होगा, रेफरल कोड NAVEEN1 लगाना होगा और तारीख याद रखना होगा 15 जुलाई। उसके साथ सीएससी एश्योर है, अगर आप में से किसी ने भी Unacademy का Subscription मिनिमम 2 ईयर के लिया के लिए लिया, 2 साल या 3 साल, अगर आपका 2 साल में सिलेक्शन नहीं होता तो तीसरे साल का Subscription Unacademy आपको बिल्कुल फ्री देता है, लेकिन ये लिमिटेड पीरियड के लिए है। इसके लिए भी आपको मेरा रेफरल कोड NAVEEN1 अप्लाई करना होगा। सेम आपका टेस्ट सीरीज है, टेस्ट सीरीज पे भी आपको 15% का ऑफ मिल रहा है मेरे रेफरल कोड के साथ। चाहे आप जीएस प्लस एसए की टेस्ट सीरीज ज्वाइन करें, ओके, या आप ऑप्शनल की टेस्ट सीरीज ज्वाइन करें। इसमें 8 से ज्यादा टेस्ट है, इसमें 15 टेस्ट है। एनालिसिस होगा, आपको मॉडल आंसर्स मिलेंगे इसमें। उसके बाद कॉम्प्रिहेंसिव जो आपका इवैल्यूएशन किया जाएगा, शानदार तरीके से आपको फीडबैक मिलेगा। और उसके साथ ही हर संडे आप जानते हो कॉम्बैट का आयोजन होता है, तो इस बार कॉम्बैट होगा 17 जुलाई सुबह 11 बजे। टॉप जिसकी रैंक 1 आएगी उसको मैक एयर, सेकंड वाले को आईपैड, थर्ड वाले को सैमसंग मोबाइल और 250 पार्टिसिपेंट्स को अमेजॉन गिफ्ट वाउचर्स मिलेंगे। इसके साथ साथ आपको स्कॉलरशिप में भी स्कॉलरशिप भी मिलने वाली है, ये देखो, ओके, Subscription पे। उसके साथ ही साथ बस आपने याद रखना है रेफरल कोड NAVEEN1 से पार्टिसिपेट करना है। Unacademy क्यों चूज करना है आज कहने वाली बात नहीं है। 2020 में 170 से ज्यादा, 21 में 178 से ज्यादा रिजल्ट Unacademy के रहे हैं। रैंक 3, 4, 5 सब Unacademy के ही लर्नर है। आपको लाइव सेशंस देख सकते हो, रिकॉर्डेड सेशंस देख सकते हो, प्रिंटेड मटेरियल मिलेगा, मॉडल, उसके साथ ही साथ आपको डेली आंसर राइटिंग प्रैक्टिस होगा, डाउट सॉल्विंग सेशंस होगा, ऑप्शनल चेंज कर सकते हो बिना एक्स्ट्रा पे किए, बैचेस चेंज कर सकते हो, बहुत सारे एडुकेटर्स है, सब कुछ आपको Unacademy पे मिलने वाला है। और जो बच्चा एक बार के में पे नहीं कर सकता वो लोन लेके ईएमआई पे चुका सकता है। मात्र 2 घंटे का प्रोसीजर, 2 घंटे में अप्रूव हो जाएगा, मिनिमम पेपर वर्क और फ्लेक्सिबल टेन्योर है। अगर आपको लोन के जरिए Subscription लेना है तो ये फोन नंबर है मेरी लोन टीम का, आप इनको फोन मिलाओ और कहिए कि आपको Naveen Tanwar सर का NAVEEN1 रेफरल कोड इस्तेमाल करके Subscription लेना है। और भी बहुत सारे जितने ऑफर्स है वो सब आपको बता देंगे। तो मुद्दा आ गया हमारा Marathon Session है case study के ऊपर। तो चलो आप सभी रेडी है? एक बार बता दो कि आप सभी लोग रेडी है, फिर शुरुआत करते हैं इस session की।
जल्दी से बताइए, क्या आप सभी लोग रेडी है? ओके, तो आप जानते हो ethics का पेपर है ये gs paper 4। यहाँ पे आपको आ, दो सेक्शन होते हैं इस पेपर में। सेक्शन ए मैंने कल भी बताया था, सेक्शन ए थ्योरी वाला पार्ट है, थ्योरी वाला पार्ट है जिसमें 130 मार्क्स का ये पार्ट है। और जो सेक्शन बी है, सेक्शन बी, सेक्शन बी हो गया ये, ये सेक्शन बी है, यहां पे केस स्टडीज होती है और ये 120 मार्क्स की है। कुल मिला के आपकी 6 case study होती है और हर case study का नंबर होता है 20 मार्क्स का, 120 नंबर, और आपको 250 शब्दों में लिखनी होती है। 250 वर्ड्स में आपको एक case study लिखनी है। तो मैं पहले आपको case study दिखा देता हूं कि case study का मतलब है क्या, case study होता क्या है। चलो पहले ये case study देख लो, फिर मैं आपको तरीका बताऊंगा case study. जैसे साल 2021 upsc mains 2021 सेक्शन बी यानी कि खंड 2, एक case study मैं आपको पढ़वाता हूं, फिर आपको समझ में आएगा कि बेसिकली case study होती क्या है। कुछ नहीं है, आपके आम जीवन से जुड़ी हुई कोई घटना होती है, उसमें बहुत सारी दुविधाएं होती है, बहुत सारे लोग इन्वॉल्व होते हैं और आपको एक डिसीजन मेकिंग करनी होती है। आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, लेकिन किसी एक को चुनना होता है। तो उसको किस आधार पे चुना, बाकी सबको किस आधार पे आपने नकार दिया, वो सब आपको इसमें डिस्कशन करना होता है। ओके, तो पहले मैं आपको एक case study पढ़वा देता हूं, उसके बाद आपको अच्छे से समझ में आएगा। डन। तो ये देखिए, सुनील एक युवा लोक सेवक है, आपके ही जैसा आ, कोई एक नया अधिकारी है, एक लोक सेवक है तथा सक्षमता है ना, सक्षमता, ईमानदारी, समर्पण और मुश्किल और दुर्वह कार्यों के लिए अथक प्रयास हेतु उसकी प्रतिष्ठा है। उसको एफिशिएंट माना जाता है, ईमानदार माना जाता है, कार्य के प्रति समर्पण है, मुश्किल से मुश्किल कार्य भी कर लेता है, उसके लिए उसको फेमस है वो, ना। आप जैसा ही कोई जुझारू, कोई आईएएस आईपीएस ऑफिसर, उसकी प्रोफाइल को देखते हुए उसके अधिकारियों ने उसे बहुत ही चुनौतीपूर्ण और संवेदनशील कार्यभार को संभालने के लिए चुना था। इतनी सारी योग्यताओं से युक्त कोई अधिकारी है तो चुना जाएगा। पहले सिर्फ पढ़ा देता हूं कि case study होती क्या है, क्योंकि बिना case study को देखे हुए सॉल्व कैसे करोगे।
तो उसको संवेदनशील है ना, उसको एक बहुत ही चुनौतीपूर्ण और संवेदनशील कार्य के संभालने के लिए चुना गया था। वो कार्य क्या था देखो फिर बताता है। उसे अवैध बालू खनन, सैंड माइनिंग के लिए कुख्यात एक आदिवासी बहुल जिले में तैनात किया गया। नदी पट्टी से यानी कि रिवर बेल्ट से, अब सैंड माइनिंग कहां से हो रही है? नदी के पट्टी से, रिवर बेल्ट से। नदी पट्टी से अनियंत्रित रूप में बालू उत्खनन करके ट्रकों से ढोकर उसको काला बाजार में बेचा जा रहा है। समझ गए, काला बाजारी हो रही है रेत की, नदी से निकाला और काला बाजारी कर रहे हैं। चलो, यह अवैध बालू खनन माफिया, स्थानीय कार्यकर्ता और आदिवासी बाहुबलियों के सहयोग से किया जा रहा था, जो बदले में चुनिंदा गरीब आदिवासियों को रिश्वत देते रहते थे और उनको डरा, है ना, हरा नहीं डरा, डरा और धमकाकर रखते थे। यानी कि कुछ लोकल बाहुबली है आदिवासियों के, कुछ माफिया है और कुछ स्थानीय कार्यकर्ता है। वो क्या कर रहे हैं, ये अवैध कार्य कर रहे हैं, उसके बदले में थोड़ा बहुत पैसा वैसा देके आदिवासी लोगों को डरा के धमका के रखते थे, बोले थे खबरदार अगर मुंह से आवाज निकाल दी किसी के सामने। तो ये चुनौतीपूर्ण कार्य है। सुनील एक अफसर के रूप में चुना जाता है कि भाई साहब आपको इन इस परिस्थिति का सामना करना है। डन। फिर क्या है, सुनील के बारे में कुछ और कहा गया। सुनील एक तेज और ऊर्जावान, स्मार्ट है, एनर्जेटिक है, अधिकारी होने के ना, नाते जमीनी हकीकत को पहचान कर और माफिया के द्वारा कुटिल और संदिग्ध तंत्र के माध्यम से अपनाए गए उनके तौर तरीकों को तुरंत पकड़ लिया। स्मार्ट था, जाते ही समझ गया मामला क्या है, गड़बड़ सारी समझ में आ गई उसको। देखा उसने, जैसे ही ऑफिस ज्वाइन किया सारा मामला साफ साफ उसको हो गया। डन। फिर क्या कहता है, पूछताछ करने पर उसने पाया, अब सुनील ने अपनी इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी। पूछताछ करने पर उसने पाया कि उसके अपने कार्यालय के कुछ कर्मचारी भी उनसे मिले हुए हैं। अच्छा, घर का बेधी, ऑफिस में ही कुछ लोग बैठे हैं जो उन लोगों की मदद कर रहे हैं। चलो, और उन्होंने उनके साथ घनिष्ठ अवांछनीय गठजोड़ विकसित कर लिया। ऑफिस के लोग भी मिले हुए हैं, करप्शन। फिर सुनील सुनील ने उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई शुरू की और उनके बालू से भरे ट्रकों की आवाजाही को अवैध संचालन पर छापे मारना शुरू कर दिया। अब सुनील अपनी फॉर्म में आ गया है।
माफिया भड़क गए हैं, उसके इस एक्ट से जो माफिया थे वो भड़क गए, क्योंकि पहले बहुत से अधिकारियों ने उनके विरुद्ध इतने बड़े कदम नहीं उठाए थे। अब से पहले कोई सुनील जैसा आया भी तो नहीं था, है ना, तो वो भड़क गए, भाई ये कौन आ गया सरफिरा। चलो, कार्यालय के कुछ कर्मचारियों ने जो कथित तौर पर माफिया के करीबी थे उनको सूचित कर दिया कि अधिकारी उस जिले में माफिया के अवैध बालू खनन संचालन को साफ करने के लिए दृढ़ इरादे रखता है और उन्हें अपूरणीय क्षति हो सकती है। कह रहे भाई संभल जाओ, या तो सुनील को संभाल दो वरना ये आपको सिमटा देगा। चलो, ये ऑफिस से खबर चली गई, सुनील के इरादे पता चल गए माफियाओं को। माफिया, अब माफिया क्या करेंगे, शत्रुतापूर्ण, बिल्कुल बॉलीवुड जैसा मूवी। माफिया शत्रुतापूर्ण हो गया है और जवाबी हमला शुरू किया। अब माफिया भी ऐसे नहीं बैठने वाला है ना। आदिवासी बाहुबली और माफिया ने उसको गंभीर परिणाम भुगतने की धमकी देना शुरू कर दिया। उसका परिवार, यानी कि सुनील के परिवार में उसकी पत्नी, उसकी वृद्ध माता का पीछा किया जा रहा था। जहां भी जा रहे थे पीछे पीछे पड़ गए। वे उनकी वास्तविक निगरानी में थे, जिससे कि उन सभी को मानसिक यातना, यंत्रणा और तनाव हो रहा था। अभी घर वालों के अब पैनिक बना रखा है माफियाओं ने और बाहुबलियों ने। उस समय मामले ने गंभीर रूप धारण कर लिया जब एक बाहुबली उसके ऑफिस में आ गया और उसको छापे मारने इत्यादि बंद करने की धमकी दी। सीधा बाहुबली चला गया है उसके ऑफिस में। वाह सुनील बाबू, क्या कर रहे हो, ये करना बंद कर दो। और कहा कि उसका हाल उसके पूर्व अधिकारियों से अलग नहीं होगा, है ना। उस कहता कि तुमसे पहले भी तुम्हारे जैसे बहुत आए थे, तो कहते तुम्हारा भी हाल पहले वाले जैसा कर देंगे। दस वर्ष पूर्व माफिया द्वारा एक अधिकारी की हत्या कर दी गई थी। ऐसे ही उन्होंने बोला तुम्हारे जैसा ही ऑफिसर था, बहुत कूद रहा था, उछल रहा था, उसकी हमने टाटा बाय बाय कर दी थी। ये case study है, this is case study. इस case study में आप देख रहे हो एक एक सिचुएशन है, जोखिम है, जटिलताएं है, एक तरफ सरकारी अधिकारी है, एक तरफ रिसोर्सेज है, लोकल पीपल है, सरकार है, बाहुबली है, माफिया है। तो ये सब एक पूरी पिक्चर रची हुई है यहां पे। तो केस बना दिया है यूपीएससी ने। अब ये case study है, अब आपको ये कुछ प्रश्न देगा इस case study को सॉल्व करने के लिए। क्या कहता है, अब ये 250 शब्द में आपको ये पूरा उत्तर देना है। कहता है इस स्थिति को संभालने में सुनील के लिए उपलब्ध विभिन्न विकल्प की पहचान कीजिए कि ये जो पोजीशन, ये सिचुएशन बन गई है, ये जो सर्कमस्टांसेस क्रिएट हो गई है, सुनील इसमें क्या कर सकता है।
तो विभिन्न विकल्पों की पहचान कीजिए। आपको बताने होंगे भाई उसके पास ये विकल्प है ए बी सी डी या एक दो तीन चार, ये इतने इसके पास ऑप्शन है। आपके द्वारा सूचीबद्ध विकल्पों का आलोचनात्मक मूल्यांकन कीजिए। तो आपने जो विकल्प एक दो तीन जो चार बताए हैं उनका फिर क्रिटिकली इवैल्यूएशन करना है कि विकल्प एक में क्या फायदा क्या नुकसान है, विकल्प दो में क्या फायदा क्या नुकसान है, तीन में क्या फायदा क्या नुकसान है, चार में क्या फायदा क्या नुकसान है। फिर क्या कहता है, आपके विचार से ये जो आपने चार विकल्प दिए हैं सुनील के लिए सबसे ज्यादा उपयुक्त कौन सा होगा। फिर आपको बताना है इन चारों में से कौन सा सुनील को चयन करना चाहिए। बता देना कि भाई उसको एक के साथ जाना चाहिए, दो के साथ, तीन के साथ या चार के, और क्यों। फिर आपको यह भी बताना पड़ेगा कि इसके साथ उसको क्यों जाना चाहिए। This is case study. मुद्दा आया समझ में? फटाफट बताओ। अब समझ में आया case study क्या है? बेसिकली एक डिलेमा है, एक द्विधा है, एक जटिल मुद्दा है जिसमें बहुत सारी पार्टीज इन्वॉल्व होती है और उसमें आपको डिसीजन मेकिंग करनी है। समझ गए? अब इसको सॉल्व करने का बेटा स्टाइल है, बड़ा यूनिक स्टाइल है। वैसे तो आपको लगेगा कि कैसे करे, मैं हमेशा ही बोलता हूं एक आपको स्ट्रक्चर बना के दे दूंगा, आपको कुछ बेसिक चीजें समझा दूंगा, और ये मुझे लगता है कि जो यूपीएससी में जितने भी पेपर पूछे जा रहे हैं ना, जीएस पेपर 1, 2, 3, 4 और ऑप्शनल एसे, उनमें सबसे आसान case study ही है। सबसे आसान है case study, बस ये लिखना आना चाहिए। 120 में से 70-80 नंबर देगा ये आपको, आराम से 70-80 के बीच आप रहोगे अगर आपने इस पैटर्न को फॉलो कर लिया तो। आप पहले बात करते हैं कि case study को सॉल्व कैसे करें। समझ गए? तो कुल मिला के ऐसी 6 केस स्टडीज आती है बेटा, 6 case study आती है। चलो अब मुद्दा है how to solve case study. तो case study में बेसिकली आपको समझ में आ गया होगा case study में बेसिकली क्या-क्या चीजें होती है, है ना। बहुत सारी दुविधाएं होती है, नैतिक दुविधाएं होती है।
है ना। आप फंसा हुआ फील करते हो अपने आप को, क्या करे क्या न करे। ओके, दूसरा, यही तो फंसा हुआ फील करते हो आप इसमें। आपके सामने बहुत से विकल्प होते हैं, बहुत से विकल्प होते हैं जिसमें से किसी एक को चुनना है, किसी एक को चुनना है। होता है क्या ऐसा? बेटा कंप्लीट क्वेश्चन ही ढाई सौ में करना है। जो अभी सुनील वाला पढ़ाया था ना, उसमें एक दो तीन, उन तीनों को मिला के ढाई सौ में करना है। वो कंप्लीट क्वेश्चन ही ढाई सौ वर्ड्स में आपको कंप्लीट करना है। तो किसी एक को चुनना होता है। आपके जीवन में भी बहुत सारी ऐसी परिस्थितियां आई होगी कि मैं क्या करूं। जैसे दसवीं के बाद जब ग्यारहवीं में गए होंगे तो सोचा होगा आर्ट साइड लेनी है, बायोलॉजी लेनी है या मैथ्स लेना है, कोई एक विकल्प। तो जीवन ऐसे आपके सामने दुविधाओं से भरा हुआ है। कई बार आप सपोज करते हो ट्रैफिक सिग्नल पे आप बाइक लेके खड़े हो, अब देख रहे हो आसपास कोई पुलिस वाला नहीं है, ट्रैफिक वाला, मैं चाहूं तो रेड लाइट को तोड़ भी सकता हूं और चाहे तो नहीं भी। ओके, उसके बाद जीवन में आपके पास ऐसे बहुत सारे ऑप्शन आए होंगे कि आप सही भी कर सकते थे और गलत भी कर सकते थे, तो किसी एक को आपने चुना होगा उस टाइम पे, होता है ना। तो सेम ऐसी दुविधाएं इधर भी है कि बहुत से ऑप्शंस होते हैं, उसमें से किसी एक को चुनना है। जैसे सुनील के सामने बहुत सारे ऑप्शन होंगे, हो सकता है बोले भाई या तो बड़ा टेंशन वाला है, मेरे सीनियर्स ने मेरे को फंसा दिया, ट्रांसफर करा के भागो यहां से, मेरी फैमिली को, मेरी पत्नी को, मेरे बूढ़ी माँ को खतरा है यहाँ पे, ऊपर से इन्होंने बोला दस साल पहले तुम्हारे जैसा एक और आया था, उसको हमने सेट कर दिया था, तो भाई मैं नौकरी करने आया हूं, मरने थोड़ा ही ना आया हूं, भागो यहाँ से। ट्रांसफर भी करा सकता है। या सुनील वहां पे ये भी उसके सामने ऑप्शन था, भाई ठीक है सब कमा रहे हैं, मैं भी कमा लेता हूं तुम सबके साथ, ये भी एक ऑप्शन होगा सुनील के सामने। या सुनील के सामने एक ऑप्शन ये भी होगा कि नहीं, है ना, ये कितना ही डरा ले धमका ले, मैं ईमानदार अफसर हूं, डरूंगा नहीं, झुकेगा नहीं। तो ऐसे ऑप्शन आते हैं Case Studies में, किसी एक को चुनना होता है और वो क्यों चुना वो बताना पड़ेगा, और बाकी क्यों नहीं चुने वो भी बताना पड़ेगा कि मैंने बाकी दोनों ऑप्शंस क्यों नहीं चुने।
ओके, इस नैतिक दुविधा में क्या होता है, बहुत सारे वैल्यूज आपके, बहुत सारे वैल्यूज के बीच में, वैल्यूज के बीच में संघर्ष होता है, संघर्ष होता है। वैल्यू कंफ्लिक्ट मैं आपको बताता हूं वैल्यू कंफ्लिक्ट क्या होता है। जैसे आपने रामायण देखी होगी, रामायण, रामायण देखी थी क्या? रामायण में एक एक कैरेक्टर था विभीषण, विभीषण नाम नाम का एक कैरेक्टर था, रावण का भाई था ये। लेकिन साथ किसका दिया इसने? साथ किसका दिया? भाई किसका था ये? ये भाई था रावण का, लेकिन साथ किसका दिया? राम का, भगवान श्री राम का साथ दिया। दो तरह के वैल्यूज कंफ्लिक्ट हो गए, क्योंकि भाई रावण का था, लंका उनका राज्य था, तो यहां तो वफादारी तो बनती थी भाई के साथ, राज्य के साथ, लेकिन बात अगर आए सही और गलत की, सत्य की बात आए, तो सत्य के हिसाब से उसको राम के साथ जाना था। तो दो वैल्यूज, सत्य बनाम वफादारी, वैल्यू कंफ्लिक्ट, समझ गए? इसको बोलते हैं कि वैल्यूज के बीच में कंफ्लिक्ट होता है। जैसे सुनील के सामने भी समस्या है, एक तरफ तो ईमानदार अफसर की छवि है और दूसरी तरफ परिवार का हित। वैल्यूज किसको महत्व दूं? कई बार क्या होता है, जो आपके सामने विकल्प है, कई बार जो आपके सामने विकल्प होते हैं वो इक्वली इंपॉर्टेंट होते हैं, समान महत्व के होते हैं। मतलब समान महत्व मतलब अगर आप उस सिचुएशन में ए काम करोगे तो भी सही, उस सिचुएशन में बी काम करोगे तो भी सही, तो ए करे या बी करे। वो एक मूवी आई थी रंगीला, आमिर खान, उर्मिला मातोंडकर, जैकी श्रॉफ, एक गाना आता है वो, क्या करे क्या ना करे ये कैसी मुश्किल हाय, कोई तो बता दे इसका हल हो मेरे भाई। सेम पोजीशन है। जैसे कोई बच्चा है, बच्चे ने अपराध कर दिया, बच्चे से बच्चा है, कुछ भी अपराध हो सकता है, दोनों ही आपके सामने विकल्प है। उस बच्चे को आप माफ भी कर सकते हो और उस बच्चे को दंड भी दिया जा सकता है।
तो ऐसे ऑप्शन होंगे जो इक्वली इंपॉर्टेंट होंगे। तब क्या करें? ये case study है, दिस इज case study. ऐसे फंसाता है यूपीएससी आपको। और उसके साथ साथ बहुत सारे हितधारक होते हैं, बहुत सारे स्टेक होल्डर होते हैं, बहुत सारे हितधारक होते हैं। अब आप बोलोगे सर ये हितधारक क्या होते हैं, जिनको हम बोलते हैं stake holder, stake holders. Stake holders का मतलब समझाता हूं। स्टेक होल्डर का मतलब है, सपोज करो ये सुनील वाली case study थी, सुनील वाली case study में खुद सुनील है, इसके ऑफिस के एम्प्लॉय है, ये भी जुड़े हुए हैं इसमें, ओके। आ, सुनील की फैमिली है, सुनील की फैमिली है, आ, आपका बाहुबली, बाहुबली और माफिया लोग है इसमें, ओके, आम जनता है, आम जनता, कॉमन पीपल है। तो आपको एक ऐसी सिचुएशन में डाल दिया जाता है जहां बहुत सारे लोग आपको एक साथ नजर आते हैं। जैसे फ्लैशबैक में जाते हो ना, अरे यार ये भी है, ये भी है, ये भी है, ये भी है, बहुत सारी चीज आपको नजर आती है। सेम बहुत सारे स्टेक होल्डर होते हैं case study में आपको। स्पष्ट हुई ये बात है? ये लिखते रहो बेटा मेरे साथ साथ, मेरे साथ साथ लिखते रहो, बहुत काम आएगा, क्योंकि ये आपको पीडीएफ में नहीं मिलेगा, ये इधर ही मिल रहा है। वेल डन, लिख रहे हैं बच्चे, कह रहे हैं सर लिख रहे हैं। फिर क्या करें? तो हमें तो case study को, अगर अब इस सिचुएशन में हमें case study को सॉल्व करना है तो हमारे पास कुछ तो रास्ता हो, हमारे पास कुछ तो आधार हो, कुछ तो आधार हो, कुछ तो हमारे पास बेसिस हो, या कुछ तो हमारे पास मानक हो जो हमें हेल्प करे, कुछ तो स्टैंडर्ड्स होने चाहिए जो हमें हेल्प करे। पहली बात, पहली सिचुएशन ये जरूरी है। दूसरा सिचुएशन जरूरी है कि जिन चीजों को हम आधार बनाएंगे या जिन चीजों को मानक बनाएंगे उन्हें पर्टिकुलर सिचुएशन में, विशेष परिस्थितियों में कैसे लागू करेंगे।
परिस्थितियों में कैसे लागू करें। मतलब सपोज करो मैंने आपको एक फॉर्मूला दिया, इसका मतलब क्या है सेकंड वाले पॉइंट का और फर्स्ट वाले पॉइंट का। मैं आपको कहता हूं भाई कोई भी case study आएगी हमारे पास उसको सॉल्व करने के चार विकल्प है, या तो हम ए, ए तरीके से या बी तरीके से या सी तरीके से या डी तरीके से, किसी भी एक तरीके से case study को सॉल्व कर लेंगे। वो तरीके मैं बताऊंगा अभी आपको। तो पहले तो मैं आपको ऐसे कुछ आधार बता दूंगा कि ए बी सी डी ये कुछ आधार है जिसके आधार पे हम case study को सॉल्व करेंगे। फिर मुद्दा आएगा, हर case study में तो सा, सारे आधार लागू नहीं होंगे। तब दूसरा मुद्दा यह है कि जो case study दी गई है उसमें से इन चारों में से कौन सी अप्रोच को हम इस्तेमाल करें, यह महत्वपूर्ण बात होगी। तो पहले हम ऐसे कुछ बेसिस आइडेंटिफाई करेंगे, उसके बाद पर्टिकुलर सिचुएशन में उनको हम कैसे अप्लाई करेंगे, ये दूसरा महत्वपूर्ण मुद्दा होगा। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको कुछ चीजें बताता हूं कि हमें कुछ बेसिस बनाने हैं। तो अगर मैं आपसे पूछता हूं, मैं अगर आपसे पूछता हूं कि चलो मैं कुछ आधार बनाता हूं, case study को सॉल्व करने के आधार पे बात करते हैं, तो अगर मैं कहूं आपको क्या हम धार्मिक प्रथाओं को, धार्मिक प्रथाओं और, और रूढ़िवादिता को या पश्चगामी परंपराएं, यानी कि पीछे की ओर लेके जाने वाली परंपराएं, पश्चगामी परंपराओं को आधार बना सकते हैं? आप मुझे बताओ, यस और नो, जवाब दो मुझे। नहीं बना सकते ना, क्योंकि रूढ़िवादिता पीछे की, अगर आप बोलो सती प्रथा, बाल विवाह अगर हो रहा है case study पे, सपोज करो बाल विवाह के ऊपर case study आ गई थी, बाल श्रम के ऊपर case study आ गई, तो आप बोलोगे नहीं यार ठीक है ऐसा होता है सदियों से, तो कोई बड़ी बात, ऐसा नहीं कर सकते आप। उसके बाद अतार्किकता को आधार बना सकते हो क्या? अतार्किकता मतलब बिना लॉजिक लगाए, बिना तर्क वितर्क किए आप किसी भी ऑप्शन के साथ चले जाओगे, आप बोलोगे नो।
नहीं, मैं कहूँगा भाई आप, क्योंकि case study ह्यूमन बिहेवियर से जुड़ी हुई है, case study का संबंध है ह्यूमन बिहेवियर से, मानव व्यवहार से, तो मानव व्यवहार पे क्या आप प्योर साइंस प्योर साइंस को अप्लाई कर सकते हो? तो ये बात तो आपको स्पष्ट होगी। अगर कोई भी case study सॉल्व करनी है तो धार्मिक प्रथाओं, रूढ़िवादिता, पश्चिगामी परंपराओं, इनको कभी भी दिमाग में नहीं लाना। पहला आपको जो गाइडेंस दी जाती है, पहली गाइडलाइन है आपकी कि किसी भी धार्मिक प्रथा, रूढ़िवादिता, पश्चिगामी परंपराओं को आपने आधार नहीं बनाना। दूसरा मुद्दा है आपको तार्किक होके सोचना है, तार्किकता के साथ आपको डिसीजन लेना है। जैसे case study में सोचते हो ना आप, ओ कॉम्प्रिहेंशन में आप सोचते थे अरे भाई पूरा पैराग्राफ पढ़ लिया, इस पैराग्राफ का मतलब क्या है, क्या कर सकते क्या नहीं कर सकते, एक जैसे एक बुद्धिमान व्यक्ति सोचता है। तीसरा ह्यूमन बिहेवियर है, प्योर साइंस इस पे नहीं लगा सकते। किस परिस्थिति में इंसान क्या करे वो निर्धारित नहीं किया जा सकता। कोई भी आपको एक नियम नहीं बना के दिए जा सकते कि आप हमेशा इसी रास्ते से चलोगे, कि आप साइंस ने बोल दिया कि इसी रास्ते से चलना है तो इसी से ही चलोगे, नहीं। परिस्थितियों के हिसाब से आप वाई रास्ते का भी अनुसरण कर सकते हो और परिस्थितियों के हिसाब से आप जेड रास्ते का भी अनुसरण कर सकते हो। तो आधार नहीं बनाना, ये हो गया आधार नहीं बनाना धार्मिक प्रथाओं को, ठीक है, और तार्किकता को और प्योर साइंस को। लिख लो इसको, नेक्स्ट लिखो फटाफट फटाफट लिखो, फिर आगे का बताता हूं, जल्दी से लिखो। लिख लिया, ओके। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट चलते हैं कि अब किसको आधार बनाए, किसको आधार बनाए, किसे बनाए आधार, किसे बनाए आधार।
पहली बात, आपका संविधान, भारत का संविधान, यानी कि संविधान में जो बातें कही गई है वो आपके दिमाग में होनी चाहिए। स्वतंत्रता की बात, समानता की बात, न्याय की बात, सबकी भलाई की बात, ये सारी बातें करते हैं हम, करते हैं या नहीं? हम भारत के लोग भारत को संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्र लोकतांत्रिक गणराज्य बनाने के लिए इसके समस्त नागरिकों में सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय, है ना, हम अधिकारों की बात करते हैं। यानी कि भारतीय संविधान किसकी बात करता है? ये आपके अधिकारों की बात करता है। ओके, ये ये न्याय की बात करता है, करता है अधिकारों की बात या न्याय की बात? ये सबकी भलाई की बात करता है, सबकी भलाई की बात करता है। पहली बात तो ये हो गई। तो भारत के संविधान को दिमाग में रखना है जब भी कोई case study करोगे, सॉल्व करोगे, तो क्या भारत का संविधान उन भू माफियाओं या खनन माफियाओं को उनका कार्य करते रहने देने की आपको अनुमति देता है? खुद ही बताओ। सुनील वाली case study याद करो, अभी जो दिखाई थी मैंने। क्या भारत के संविधान के अनुसार उन खनन माफियाओं को जो वो गलत काम कर रहे हैं उनको करने दे? क्या उनको करते रहने देने का अधिकार है? फिर संविधान क्यों बना, कानून क्यों बना? दूसरी बात, आपके भी तो कुछ नैतिक मूल्य है, आपके स्वयं के नैतिक मूल्य है, होते हैं नहीं? मैं गलत को सहन नहीं करूंगा, मैं गलत नहीं होने दूंगा, मैं साहसी हूं, मैं कभी दबा नहीं, मैं कभी डरा नहीं, मैं गलत का समर्थन नहीं करूंगा। ये आपके खुद के वैल्यूज भी है। तो जैसे मैं कहूंगा, आप कहोगे मैं साहसी हूं, आप कहोगे आप साहसी हो, है ना, आप सत्यनिष्ठ हो।
आप बिना दबाव के काम करते हो, आप ईमानदार, आपका एक मूल्य है, ईमानदारी आपकी मूल्य है, आपके अंदर संवेदना है, ये आपका मूल्य है, आपके अंदर प्रेम है, ये आपका मूल्य है आदि। यानी कि एक इंडिविजुअल के तौर पे आप भी एक व्यक्ति हो, आपके भी कुछ वैल्यूज है, उनको भी टटोल के देखना है। और तीसरा, तीसरा एक अप्रोच बोला जाता है कि हम ऐसा काम करेंगे जिसमें अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख हो, अधिकतम लोगों का, अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख। तो ये कुछ आधार है जिसको हम अनुसरण कर सकते हैं case study को सॉल्व करने में, case study को सॉल्व करने में हेल्प करेंगे। लेकिन इनके साथ भी कुछ समस्याएं हैं, इनके साथ भी समस्याएं हैं। ये जो सारा है ना, अधिकारों के साथ, न्याय के साथ सबकी भलाई आपने करनी है, इन सब के साथ भी अपनी अपनी प्रॉब्लम है। सबकी प्रॉब्लम की बात करते हैं कि जब आप बात करते हो लोगों को सबको अधिकार मिले, बराबरी का अधिकार हो, सबको न्याय मिले, सबकी भलाई हो, है ना, आपके भी नैतिक मूल्य, तो कई बार आपके दो नैतिक मूल्य एक दूसरे के आमने सामने आके खड़े हो जाएंगे। जैसे विभीषण के सामने खड़ा हो गया था वफादारी भी और सच का साथ, किसके साथ जाऊं, समझ गए? आपके स्वयं के दो नैतिक मूल्य एक दूसरे के आमने सामने खड़े हो जाते हैं। एक तरफ मेरा भाई वफादारी और दूसरी तरफ सत्य, सच्चाई, सही और गलत। तब क्या करोगे? तो आपके खुद के नैतिक मूल्यों ने आपको फंसा दिया। ऐसी समस्याएं भी आएगी। तो इस सिचुएशन में हम क्या करेंगे? तो इनके साथ जो समस्याएं जुड़ी हुई है, जैसे जब हम भारत के संविधान को आधार बनाएंगे तो अधिकार, न्याय, सबकी भलाई, इन सबके साथ क्या प्रॉब्लम है। तो आ, पहला पहला डिसीजन जब हम लेंगे, हम ऐसा डिसीजन लेंगे जिसमें सबकी भलाई हो।
जैसे जैसे मैं कहूं अगर कानून और व्यवस्था बनाए रखनी है, कानून व व्यवस्था, इसमें सबकी भलाई है या किसी एक की भलाई है? अगर मैं कहूं कानून और व्यवस्था बनी रहे, सबकी भलाई है या किसी एक की भलाई है? सबको बताओ, फटाफट बताओ मुझे। सभी की भलाई है। दूसरा, अगर मैं कहता हूं स्वच्छ पर्यावरण, स्वच्छ पर्यावरण का मुद्दा है, तो ये सबके लिए अच्छा है या किसी एक इंसान के लिए अच्छा है? सबकी भलाई है। अगर मैं कहूं गुणवत्तापूर्ण शिक्षा, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा सबकी भलाई है इसमें किसी एक की भलाई है? सबके लिए अच्छा है। मैं कहूं अवसंरचना, अवसंरचना, अवसंरचना में जैसे मैं कहूं बिजली वाला कोई मुद्दा आ जाएगा, बिजली का, सॉरी सड़क का, पानी का, रेल का, ऐसा कोई प्रोजेक्ट दे देंगे, उस पर कोई जुड़ी हुई case study, तो अवसंरचना में सबकी भलाई है या किसी एक की भलाई है? सबकी भलाई है। अगर मैं कहूं मानव पूंजी का निर्माण करना है हमें, मानव पूंजी या सामाजिक पूंजी, सबकी भलाई है? ऑल। अच्छा, मैं कहता हूं भ्रष्टाचार, सबकी भलाई है क्या भ्रष्टाचार में? नहीं। तो भ्रष्टाचार की गतिविधियां आ गई तो हमें रोकना होगा कि इसमें भाई सबकी भलाई नहीं है, काट दिया मैंने। अगर मैं कहूं सरकार और जनता के बीच में विश्वास, सरकार व जनता के बीच में सबकी भलाई है या नहीं?
तो जब भी हम कोई case study सॉल्व करेंगे, पहले उस case study के मुद्दे को देखेंगे, उस case study को समझेंगे और फिर ये डिसाइड करेंगे कि सबकी भलाई किसमें है। जब सुनील वहां का एक अधिकारी है, जुझारू है, ऊर्जावान है, उसको किस लिए भेजा गया, तो भलाई सबकी किसमें है। तो आपको कुछ मदद मिल जाएगी कि भाई सबकी भलाई किसमें है, कि वहां लॉ एंड ऑर्डर बने, मानव पूंजी बने, सरकार और जनता के बीच में विश्वास रहे, ना कि ये लगे कि बाहुबली और माफियाओं का शासन है। सरकार की छवि भी है, लोकतंत्र है ये। आई बात समझ में? अब इसके साथ लेकिन कुछ समस्या है, इसके साथ कुछ समस्या है, इन इस इस सबकी भलाई वाले मुद्दे के साथ कुछ समस्याएं हैं। समस्याएं क्या है समझो। पहली बात, ये कौन तय करेगा कि सबकी भलाई किसमें है? ये कौन तय करेगा सबकी भलाई किस? तो समय के हिसाब से, समय के अनुसार बदल सकता है, बदल सकती है स्थिति। जैसे कभी आपने बोला था औद्योगिक क्रांति करो, बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज लगाओ, हैवी इंडस्ट्रीज को एस्टेब्लिश करो, सबकी भलाई है, सबको रोजगार मिलेगा, देश का विकास होगा। अब आप बोलने लगे भाई हैवी इंडस्ट्रीज से तो पॉल्यूशन हो रहा है। तो जब सबकी भलाई वाले अप्रोच को हम देखेंगे तो ये देखेंगे कि परिस्थितियां कैसी है। तो आज की परिस्थितियों के हिसाब से हमें समझ में आ जाएगा कि आज स्वच्छ पर्यावरण जरूरी है, आज गुणवत्तापूर्ण शिक्षा जरूरी है। दूसरा दूसरा मुद्दा क्या है, जब भारत जैसा देश हो, भारत जैसा विकासशील देश हो, भारत जैसा विकासशील देश है, जिसके पास संसाधन कम है, जिसके पास संसाधन कम है, तब तब क्या होगा, तब क्या होगा? सपोज करो सरकार के पास लिमिटेड रिसोर्सेज है और आपको शिक्षा पे भी खर्च करना है, आपको स्वास्थ्य पे भी खर्च करना है, उन्हीं रिसोर्सेज को, को अवसंरचना पे। तो ये डिसीजन कौन लेगा कि किस पे कितना खर्च किया जाए? ओके, आपको समझ में आ रहा है? हेलो, अभी वॉइस ठीक है? जल्दी से बताइए, अभी वॉइस ठीक है? अभी वॉइस ठीक है? एक सेकंड रुकिए। अभी ठीक है आपकी वो, अभी वॉइस ठीक है? कितनी लो आ रही है जल्दी से बताओ। वॉइस आ रही है तो कितनी लो आ रही है, कितनी लो है? क्लियर है? भाई मुझे समझ नहीं आ, कुछ कह रहे हैं नो, कह रहे हैं, आप मुझे ये जवाब दीजिए, वॉइस इज क्लियर और नॉट, क्लियर और नॉट, क्लियर है? बहुत कम है तो आप, बहुत कम है तो आप एक काम कर लीजिए कि आवाज नहीं आ रही, ताकि आवाज ना आए, ऐसा आवाज ना आए, एक सेकंड का समय दीजिए। अभी बताइए, अभी कैसी है? अब अभी ठीक है?
अभी ओके है, क्लियर है? क्लियर है आवाज? All clear, all clear, all clear? ठीक है, चलो अब ठीक है। बच्चे बोल रहे हैं कि सर अब ठीक है। डन। तो अब आगे चलते हैं। तो ये समस्या है सबकी भलाई वाले अप्रोच में, लेकिन फिर भी इसको आधार बनाएंगे, हम परिस्थितियों को देखेंगे कि हमारी परिस्थितियां कैसी है। नेक्स्ट, तो एक तो अप्रोच होगा कि हम case study को सॉल्व करते टाइम देखेंगे सबकी भलाई किसमें है। आ, दूसरा अप्रोच मैं अगर कहूं, दूसरा अप्रोच, दूसरा अप्रोच देखेंगे, सेकंड अप्रोच है हमारा, हम ये देखेंगे जब संविधान में अधिकारों की बात की गई है, अधिकारों पर आधारित अप्रोच है हमारी, अधिकारों पर आधारित अप्रोच। देखो अधिकार क्यों मिलने चाहिए, आपको क्या लगता है आपको अधिकार क्यों दिया, आपको आपको राइट टू एक्सप्रेशन क्यों दिया, आपको राइट टू एक्सप्रेशन क्यों दिया, है ना, आपको राइट टू एजुकेशन क्यों दिया, राइट टू एजुकेशन क्यों दिया आपको, क्यों दिए गए हैं आपको ये अधिकार, या राइट टू इंफॉर्मेशन आपको क्यों दिया गया, राइट टू इंफॉर्मेशन क्यों दिया गया, क्यों दिए गए? क्योंकि अधिकारों के जरिए आप अपने व्यक्तित्व का विकास करते हैं। क्यों? अपने व्यक्तित्व का विकास करते हैं। दूसरा, अधिकारों के जरिए आपका आत्मसम्मान, आपका आत्मसम्मान व गरिमा सुनिश्चित होती है। कल को आपसे आपका यूपीएससी का तैयारी करने का अधिकार छीन लेते हैं, आपको क्या लगेगा? आपको लगेगा मैं कौन हूं, क्या वजूद है मेरा, इनफैक्ट मैं तो पढ़ भी नहीं पा रहा या पा रही।
तो अधिकारों के जरिए आपको आत्मसम्मान मिलता है, आपको डिग्निटी मिलती है, आपको अपनी पर्सनैलिटी को ग्रो करने का, ग्रूम करने का ऑप्शन मिलता है। तो अगर आपसे आपका अधिकार छीन लिया, इसका मतलब आपसे आपकी डिग्निटी छीन ली। बहुत सारे बच्चे मुझे बोलते हैं कि सर इस साल कैसे भी करके आईएएस निकलवा दो, वरना घर वाले पढ़ने नहीं देंगे। पढ़ने नहीं देंगे मतलब आपका यूपीएससी की तैयारी करने का जो आपको लगता है मेरा अधिकार है, मैं किसी को क्या बोल रहा हूं, मैं तो सिर्फ पढ़ रहा हूं या मैं तो पढ़ रही हूं, क्यों छीना जा रहा है मुझसे? आपको लगता है मेरा क्या वजूद है। लेकिन इसमें प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या है? कभी भी आपको जो राइट्स दिए जाते हैं ये एब्सोल्यूट नहीं हो सकते। अधिकार, अधिकार पूर्ण नहीं हो सकते। मतलब आप एब्सोल्यूट राइट नहीं दे सकते। आप बोलोगे मुझे आजादी, मुझे स्वतंत्रता का अधिकार, मैं चाहे ये करूं, मैं चाहे वो करूं, मेरी मर्जी। माइंड योर मर्जी। आपका अधिकार है तो दूसरे का भी अधिकार है। तो अधिकारों के दुरुपयोग की संभावना हो जाती है कई बार। तो हमें यह देखना होगा कि कहीं अधिकार एब्सोल्यूट राइट की ओर तो नहीं जा रहे। अगर एब्सोल्यूट राइट है तब वो समाज को, व्यवस्था को नुकसान देंगे। आ रही है बात समझ में? एब्सोल्यूट नहीं हो सकते। और कई बार अधिकार भी एक दूसरे के सामने खड़े हो जाते हैं। अधिकार एक दूसरे के सामने आके खड़े हो जाते हैं। अधिकार एक दूसरे के सामने। आप कहो मुझे नौकरी दो, चाहे कुछ भी करो, खाने खोदो, है ना, आप डिफॉरेस्टेशन करो, कुछ भी करके मुझे रोजगार चाहिए, तो ठीक है। आपने बोला मुझे काम का अधिकार दो, काम का अधिकार, चलो, लेकिन वर्सेस हो सकता है आपके उस काम से आपके स्वच्छ पर्यावरण का अधिकार कॉम्प्रोमाइज हो जाए। स्वच्छ पर्यावरण का अधिकार।
तो राइट्स भी एक दूसरे के सामने आके खड़े हो जाते हैं। तो संविधान अगर आपको अधिकार देता है तो अधिकारों की हमें रैशनल और युक्ति युक्त व्याख्या करनी होगी। अधिकारों पे प्रतिबंध रहेंगे, एब्सोल्यूट नहीं मिलेंगे। तो case study को सॉल्व करते टाइम ये याद रखना, जब उस सुनील वाली केस स्टडीज में जो लोकल लोकल कम्युनिटी है, ट्राइबल लोग हैं, उनका अधिकार है भाई, वो डर में जी रहे हैं, उनको भय मुक्त जीवन जीने का अधिकार है। स्पष्ट हुआ? जल्दी से बताओ, चीजें समझ में आ रही है ना आपको? व्याख्या कैसे करेंगे, किन चीजों को दिमाग में रखेंगे, सबकी भलाई किसमें है, अधिकार यहां पे क्या कहते हैं। तीसरा अधिकार, फिर मैं अगर कहता हूं नंबर तीन, आपके आपके नैतिक मूल्य या व्यक्तिगत मूल्य, इनको आधार बनाएंगे हम। नैतिक मूल्य और व्यक्तिगत मूल्य, इनको आधार बनाना है। कैसे? जैसे इसने बोला सुनील के सामने प्रेशर बहुत है, भाई को धमकी मिल रही है, और बोल दिया ऑफिस में आके बाहुबली ने, हाँ भाई तुम जैसा एक और अफसर आया था दस साल पहले, हम सेट कर दिया हमने उसको। तो सुनील भाई कोई ऊपर से कोई वो सुनील कौन सा कोई आयरन मैन बन के पैदा थोड़ा ही ना हुआ है। सुनील के माँ का, सुनील की वाइफ का, उनको आप धमकी दे रहे हो, उनको परेशानी का सामना, उनके पीछे फुल ऑब्जर्वेशन, जहां जहां जाते पीछे कार लगा दी जाती है। बिल्कुल वैसे ही हो रहा है जैसे गंगाजल मूवी में तेजपुर एसपी अमित कुमार, फैमिली को खतरा। लेकिन अगर वो भाग जाता है, अगर वो भाग जाता है वहां से छोड़ के, तो लाइफ टाइम उसके अंदर ये फीलिंग रहेगी मैं भगोड़ा हूं, मेरे सामने चैलेंज आए थे और मैं आज इस जिले से मैंने ट्रांसफर करा लिया, कल दूसरे जिले में जाऊंगा, क्या गारंटी है कि वहां मुझे कोई बाहुबली नहीं मिलेगा, वहां मुझे कोई माफिया नहीं मिलेगा। तो फिर आपके अंदर आ जाता है वैल्यूज, आपके खुद के वैल्यूज। मैं तो डरपोक हूं, मैं कायर हूं।
तो आपके नैतिक और व्यक्तिगत मूल्य भी आपको गाइड करेंगे। जैसे साहस आपका व्यक्तिगत मूल्य है, साहस, साहस दोनों तरीके का होता है बेटा। साहस का मतलब ये नहीं आगे जाके आपने बैल के टक्कर मार दी। साहस का मतलब सिर्फ ये नहीं कि आ बैल आ बैल, मैं मैं ताकत हूं, मैं बाहुबली हूं, मैं तुम्हारे सींग मरोड़ दूंगा और ऐसे अल्टा पल्टा कर, वो वाली, वो वाला साहस। बौद्धिक साहस भी होता है। आपको कोई डरा रहा है, धमका रहा है, तो आपके अंदर सामना करने का साहस है या नहीं, हिम्मत है या नहीं। तो ये बौद्धिक भी होता है और शारीरिक भी, बौद्धिक और शारीरिक। अब वो बाहुबली आके उसके ऑफिस में ये तो नहीं कह रहा आओ मेरे साथ दंगल लड़ो एसपी साहब, अगर दंगल में आपने हमें हरा दिया तो हम चले जाएंगे यहां से, नहीं करेंगे रेत खनन। तो क्या आपका जो व्यक्तिगत मूल्य है, इंटेलेक्चुअल करेज है आपके अंदर या नहीं? क्या आपके अंदर, खुद के अंदर भी तो आपके अंदर सत्यनिष्ठा है, बिना किसी दबाव के काम करना। आप बचपन से ही, आप बचपन से ही ईमानदार रहे हो। आपका इंडिविजुअल आपके है, आपके अंदर संवेदना है। आप चले जाओगे तो उन लोगों का क्या होगा, संवेदना है। तो आपको आपका बौद्धिक साहस भी होगा। और चलो अगर आपने वहां से ट्रांसफर करा लिया, दूसरे जिले में चले गए, रात को जब सोओगे तो सोते टाइम बोलेंगे यार सुनील निकला तो तुम एस्केपिस्ट, अल्टीमेटली भाग ही गया, बड़ा वर्दी वर्दी पहन के, है ना, आईपीएस का अशोक स्तंभ लगवा के, स्टार लगवा के, तलवार लगा के बड़ा लोगों को मोटिवेट किया था, बड़े रील्स बनाए थे इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे और वो बड़ा टिकटॉक पे, क्या मुंह दिखाओगे? तो आपको आत्मगलानी हो सकती है, अंतरात्मा का संकट हो सकता है, तो आपके इंडिविजुअल वर्च्यूज भी यहां पे आपको इंपैक्ट करेंगे। केस स्टडीज में आपका वर्च्यू क्या कहता है यह भी ध्यान रखना है। ओके, स्पष्ट हुआ मामला? तो अंतरात्मा का संकट हो सकता है भाई यहां भयंकर।
लेकिन कई बार आपके वर्च्यूज पे इसके साथ भी प्रॉब्लम क्या है, वर्च्यूज, यहां पे आपके वर्च्यूज, आपके वर्च्यूज को अन्य लोग प्रभावित कर सकते हैं, अन्य लोग प्रभावित कर सकते हैं। जैसे, जैसे आपकी इस स्थिति को देख के आपकी, जैसे बाहुबली है, माफिया है, धमका रहे हैं सुनील को और सुनील की मां को भी धमका रहे हैं। सुनील की मां बहुत ज्यादा डरी हुई है, उनका बड़ा लाडला बेटा है, है ना, मां ने तो बचपन से बड़े कष्ट से पाला पोसा होगा। सुनील चाहता है कि मैं सबका सामना करूं साहस के साथ, लेकिन मां आती है, बोलती है सुनील बेटा, जब तू छोटा सा था ना, मैंने बहुत कष्ट झेल के तुझको पाल परोस के बड़ा किया, बहुत समस्याएं आई मेरे जीवन में, मैंने जब तेरे को पाला। माता जी फुल इमोशनल और बोल देती है तुझे मेरी कसम लल्ला, अब यहां से जाना होगा। अब माता जी ने कसम चढ़ा दी, मेरे वर्चू का क्या होगा? समझ में आ गए? ऐसे बहुत सारी परिस्थितियां होएगी जहां आपके वर्च्यूज को दूसरे लोग प्रभावित कर जाएंगे। तो ये वर्च्यूज के साथ प्रॉब्लम है, ये लिख लो। चौथा, चौथा बताता हूं मैं आपको। चौथा, चौथा एक, एक, एक और सपोज करो भारतीय संविधान आपको न्याय का प्रावधान करता है ना, जस्टिस की बात करते हैं हम, न्याय, जस्टिस को आधार बना सकते हैं हम, भारतीय संविधान है ना, न्याय को आप आधार बना के case study को सॉल्व कर सकते हो। भाई न्याय बेसिकली हमने क्यों बनाई है अपनी कोर्ट्स, हमने न्याय की व्यवस्था क्यों की है? ताकि क्या हो सके, समाज स्टेबल रहे, समाज में स्थिरता रहे, व्यवस्था पर लोगों का यकीन रहे, व्यवस्था पर लोगों का यकीन।
और अगर व्यवस्था से लोगों का यकीन हट गया तो फिर क्या करेंगे, अशांति होगी समाज में। तो सुनील वाली case study में न्याय क्या कहता है, आपको वहां लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना है। आम लोग को डराया और धमकाया जा रहा है, प्राकृतिक संसाधनों का दुरुपयोग किया जा रहा है, फेयर और इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है बेनिफिट्स का। न्याय के जरिए आपकी डिग्निटी को प्रोटेक्ट किया जाता है, आपकी गरिमा की रक्षा होती है न्याय। तो हम जस्टिस को देखेंगे कि कोई भी case study होगी, उस case study में जस्टिस, न्याय क्या कहता है, जस्टिस क्या कहता है, क्या होना चाहिए, क्या होना चाहिए, ये आप दिमाग में रखेंगे। लिख लिया। और एक और चीज याद रखना, एक और चीज याद रखना कि कई बार ऐसा हो सकता है किसी सिचुएशन में हम सबकी भलाई नहीं कर सकते, लेकिन कोशिश करें कि मैक्सिमम लोगों की भलाई करें। सबकी भलाई तो कई बार होता है नहीं पॉसिबल है, कुछ चीजें सबकी भलाई की हो सकती है, सबको अच्छा स्वास्थ्य मिल जाए, शिक्षा मिल जाए, लेकिन कई बार ऐसी सिचुएशन, सिचुएशन हो सकती है एक साथ आप सबको सेटिस्फाई नहीं कर सकते, लेकिन कोशिश करो कि मैक्सिमम लोगों को आप बेनिफिट दे पाओ। तो जो, जो अंतिम जो तरीका है case study को सॉल्व करने का वो है आ, उपयोगितावाद। उपयोगितावाद उपयोगितावाद कहता है कि आप ऐसे डिसीजंस लो जिसमें अधिकतम लोगों का, अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख हो, कि उस परिस्थिति में क्या करना चाहिए, किसको मैक्सिमम बेनिफिट, किस विकल्प के साथ आपको मैक्सिमम बेनिफिट मिल रहा है, ऐसा कौन सा विकल्प अपनाए जिससे ज्यादा से ज्यादा लोगों को लाभ मिले। और जब भी case study सॉल्व करे, याद रखना, जब भी case study सॉल्व करे, जब भी case study सॉल्व करोगे, case study को सॉल्व करते टाइम याद रखना, आप जो भी विकल्प अपना रहे हो, आप जिस भी विकल्प का चयन कर रहे हो, जिस भी विकल्प का चयन कर रहे हो, आप ये देख लेना शॉर्ट टर्म बेनिफिट क्या है, शॉर्ट अल्पकालिक रूप से उसके क्या बेनिफिट है और लॉन्ग टर्म में क्या बेनिफिट। पता चले अल्पकाल में तो फायदा है लेकिन दीर्घकाल में नुकसान, अभी साल दो साल तो अच्छा रहेगा लेकिन बाद में नुकसान। ओके।
और लॉन्ग टर्म। तो दिमाग में रखना शॉर्ट टर्म, लॉन्ग टर्म, उपयोगितावाद, न्याय, अधिकार, सबकी भलाई और आपके व्यक्तिगत मूल्य और नैतिकता। ये वो सारी चीजें हैं जो आपको case study को सॉल्व करने में हेल्प करेगी। फटाफट बता दो मुझे, कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ मैंने कौन-कौन से आपको स्टैंडर्ड बताए हैं। जब हमें case study को सॉल्व करना होगा तो दिमाग में किन कितनी सारी चीजें चलेगी हमारी। फटाफट कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ कितनी सारी चीजें हमारे मस्तिष्क में चलेगी। मैं बताता हूं, सबसे पहले हम देखेंगे सबकी भलाई किसमें है। सबकी भलाई, सबकी भलाई किसमें है। दूसरा हम देखेंगे कि आपका व्यक्तिगत या नैतिक मूल्य क्या कहते हैं। व्यक्तिगत और आपके नैतिक, नैतिक मूल्य आपको क्या डायरेक्शन दे रहे हैं, क्या सही है क्या गलत है। उसके बाद हम देखेंगे अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख किसमें है, अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख किसमें है। उसके बाद हम देखेंगे भारतीय संविधान के अनुसार, हमारे संविधान के अनुसार इस, इस सिचुएशन में अधिकार वाला डायमेंशन आपको कैसे गाइड कर रहा है, अधिकार वाला पक्ष क्या कहता है, भारतीय संविधान का न्याय वाला पक्ष क्या कहता है, ओके, या आपका कानून और व्यवस्था की क्या, कानून व्यवस्था आपको क्या बोलती है, आपको क्या करना चाहिए। ये सारी चीजें दिमाग में रखेंगे हम case study को सॉल्व करने में, Case Studies को सॉल्व करने में। डन। बच्चे बोल रहे सर ethics की बुक कौन सी ले? बेटा कोई मत लो, किसी ethics की बुक की जरूरत नहीं है आपको, बस Naveen Tanwar सर का हाथ पकड़ना है और ethics की नैया पार लग जाएगी। डोंट वरी, क्योंकि जो मैं पढ़ा रहा हूं किताब में तो है ही नहीं। बच्चे बोलते हैं कि दो चार किताबें बोलते हैं लेक्सिकन पढ़ लो, अगर आपको एक साल में भी वो किताब समझ में आ जाए तो बता देना आप मुझे। इसलिए मुझे पढ़ो, मतलब मुझे पढ़ो मतलब मेरी क्लास को पढ़ो, मुझे इसका मतलब यह है कि मेरी क्लासेस को पढ़ो, अच्छे से उनको इंटरनलाइज करो, जो मैं समझा रहा हूं, जो मैं सिखा रहा हूं, उनको तसल्ली से समझे और सीखे।
और दो चार दिन तुलना कर लेना, है ना भाई, मेरे साथ पढ़ रहे हो, एक दो टीचर के साथ और भी पढ़ रहे होंगे, दो चार दिन तुलना करके जो भी आपको सही लगे बस एक को पकड़ के आगे बढ़ जाना। मैं हमेशा ही बोलता हूं दस टीचर रखोगे एक सब्जेक्ट में तो दिक्कत होगी। इट्स बेटर कि एक हफ्ता पहले आप तीन चार टीचर को इवेलुएट कर लो कि नहीं भाई मुझे इस टीचर के साथ जाना है, ये वाला टीचर मेरे को ठीक लग रहा है, तो अभी छह सात महीने उस टीचर का अनुसरण करो, एक को पढ़ना बस, चाहे मुझे पढ़ना हो या किसी और को पढ़ना हो। अब, अब case study को, case study को सॉल्व कैसे करेंगे, ये तो तरीके बता दिए मैंने। Case study सॉल्व कैसे करेंगे मतलब इसका फॉर्मेट क्या होगा। फॉर्मेट मतलब 250 शब्दों को लिखोगे कैसे, 250 वर्ड्स को लिखना कैसे है, मुद्दा ये है। वही हमारा इंट्रोडक्शन होगा, case study में इंट्रोडक्शन लिखेंगे, ओके। Case study का फिर मेन बॉडी चलेगा हमारा, और then case study का कंक्लूजन भी लिखेंगे। आप बोलोगे सर ये क्या बता दिया आपने, case study का इंट्रो, case study का कंक्लूजन, case study की मेन बॉडी। यस, जैसे नॉर्मल मैं आपको आंसर राइटिंग कराता हूं, फॉर्मेट सेम रहेगा बेटा। पहले case study को पढ़ेंगे, उसको दो तीन लाइन में हम उसको डिफाइन करेंगे, case study की सिचुएशन क्या है, case study पूछना क्या चाह रही है या कहना क्या चाहती है, वो इंट्रोडक्शन हो जाएगा हमारा तीन चार लाइन का। ढाई सौ शब्द है, तीन चार लाइन में इंट्रोडक्शन चलेगा। फिर मेन बॉडी में दो तरह की case study आती है बेटा, दो तरह की case study. Case study में दो तरह के टाइप होते हैं, case study भी दो टाइप की होती है। टाइप वन वाली case study जिसमें खुद ही यूपीएससी case study दे देगा और उसके नीचे चार पांच क्वेश्चन दे देगा, तीन से चार क्वेश्चन दे देगा और आपसे पूछेगा बताओ भाई इस सिचुएशन में क्या करना है, और फिर आपको इनके आंसर करने हैं। दूसरा टाइप टू case study होगा, टाइप टू case study, उसमें क्या होगा, सिर्फ case study होगा और आपको विकल्प खुद ही बनाने हैं, विकल्प स्वयं बनाने हैं, वो आपको ऑप्शन ऑप्शन नहीं देगा। जैसे समझो, समझो एग्जाम्पल देता हूं मैं आपको, ये वाला, ये सुनील वाली case study है। लास्ट में आके उसने आपको खुद ही तीन ऑप्शन दे दिए। इस स्थिति में संभालने के लिए सुनील क्या करे, उन विकल्पों का, हालांकि विकल्प आपको ही चूज करने हैं, फिर आलोचनात्मक मूल्यांकन करे और क्या फिर किसके साथ जाओगे। एक और case study दिखाता हूं मैं आपको, एक और case study दिखाता हूं, रुको।
एक case study ये है, जैसे एक एक बड़ी संख्या में महिला कर्मचारियों की एक कंपनी है, पूरी case study है, लास्ट में लाके दे दिया इस case study में कौन कौन से नीतिगत मुद्दे हैं और महिला क्या कर सकती है। दूसरा टाइप का कुछ नहीं दिया आपने, सब कुछ खुद ही करना है, और एक में आपको विकल्प भी दे दिए। तो दो दो तरह की case study होगी और दोनों तरह की case study का फॉर्मेट सेम ही होगा। इंट्रोडक्शन लिखेंगे, मेन बॉडी लिखेंगे और कंक्लूजन लिखेंगे। टारगेट रहेगा कि हर case study में 20 में से 12 नंबर, 13 नंबर, 14 नंबर तक जाएंगे हम। मिनिमम मिनिमम 12 नंबर लेके आने हैं आपको, 11-12 नंबर मिनिमम लेके आने हैं। तो अगर 6 case study है तो 70 मार्क्स आपके आराम से आ जाएंगे। बहुत आसान है बेटा, ये ध्यान रखना, मैं साफ बोल रहा हूं, मुझे कुछ आपको बरगलाने की जरूरत नहीं है। यूपीएससी ने जितने भी पेपर डिजाइन किए हैं, GS paper 1, 2, 3, 4, essay, optional, उन सब में सबसे आसान यही है। ओके, तो 70 नंबर का टारगेट इधर कर लेंगे और सेकंड जो फर्स्ट वाला जो आपका थ्योरी वाला पार्ट है, अगर उधर से आप 55-60 नंबर भी लेके आ गए तब भी 120, 25, 130 नंबर है, आप टॉपर की रेंज में होंगे। तो चलो वापस मैं सुनील पे लेके चलता हूं। अभी case study को मैं आपको सॉल्व करना सिखाता हूं। मैं खुद लिखूंगा बेटा, मैं खुद आपको पूरी case study सॉल्व करके बताऊंगा। वापस से पढ़ लेते हैं इस पूरी case study को। अभी दिमाग में जितना सब कुछ बताया वो सब याद रखना। 2021 वाले जो मेंस हुआ था उसकी ये case study है, सेक्शन बी है, 6 case study आएगी, 250 शब्द में हर case study को सॉल्व करना है। फटाफट पढ़ लेते हैं, जो बच्चे बाद में ज्वाइन किए हैं उनको भी बेनिफिट मिल जाएगा। इस बार फटाफट पढ़ लेते हैं। सुनील एक युवा लोक सेवक है, आपके जैसा ही, और सक्षमता, ईमानदारी, समर्पण और मुश्किल और दुर्वह कार्य करने के के लिए अथक प्रयास हेतु उसकी प्रतिष्ठा है। जाना जाता है अपनी ईमानदारी के लिए, समर्पण के लिए। कैसा भी काम ला के दे दो, सुनील बाबू करके दिखा देंगे। उसकी प्रोफाइल को देखते हुए अधिकारियों ने उसको एक बहुत ही चुनौतीपूर्ण और संवेदनशील कार्य दिया। उसे अवैध बालू खनन के लिए एक कुख्यात आदिवासी बहुल जिले में भेजा गया। नदी पट्टी यानी कि रिवर बेल्ट से अनियंत्रित अनकंट्रोल्ड सैंड माइनिंग करके ट्रकों से ढो, ढोकर उसको काला बाजार में बेचा जा रहा था। और यह अवैध बालू खनन कौन कर रहे थे? माफिया, स्थानीय कार्यकर्ता और आदिवासियों में जो बाहुबली थे उनके सहयोग से किया जा रहा था, जो बदले में चुनिंदा गरीब आदिवासियों को, यानी कि सारे आदिवासियों को बेनिफिट नहीं मिल रहा था, चुनिंदा गरीब आदिवासियों को रिश्वत देते रहते थे और उनको डरा और धमका कर रखते थे। सुनील एक तेज, फिर क्या कहता है, सुनील एक तेज ऊर्जावान अधिकारी होने के नाते जमीनी हकीकत जैसे ही गया, सारा मामला उसको समझ में आ गया और माफिया के द्वारा कुटिल और संदिग्ध तंत्र के माध्यम से अपनाए गए तौर तरीकों को समझ में आ गया कि ये सारे लोग काम कैसे कर रहे हैं। उसको जाते ही समझ में आ गया बहुत जल्दी। पूछताछ करने पर उसने पाया कि उसके कार्यालय के भी कुछ कर्मचारी उससे मिली भगत में है। याद करो गंगाजल मूवी, तेजपुर एसपी अमित कुमार, सब कुछ ऐसा ही चल रहा था। ऑफिस के ही कुछ लोग लोकल पॉलिटिशियंस के साथ, बाहुबलियों के साथ मिले हुए थे और उन्होंने उनके साथ घनिष्ठ और अवांछनीय गठजोड़ बनाकर विकसित कर लिया। सुनील ने उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई शुरू की और बालू से भरे ट्रकों की आवाजाही के अवैध संचालन पर छापे मारना शुरू कर दिया। माफिया लोग इससे भड़क गए क्योंकि क्योंकि पहले बहुत से अधिकारियों ने उनके खिलाफ ऐसा कोई कड़े और बड़े कदम नहीं उठाए थे और कार्यालय के कुछ कर्मचारियों ने जो कथित तौर पर माफिया के करीबी थे उनको सूचित किया कि अधिकारी उस जिले में माफिया के अवैध खनन का इस पूरे मामले को ही रफा दफा कर देगा सुनील, है ना, बड़ा रेवोल्यूशनरी ऑफिसर है ये, क्रांतिकारी है, सरफिरा, और ये इस कार्य के लिए दृढ़ संकल्पित है और माफियाओं को अपूर्णीय क्षति कर सकता है सुनील। तो माफिया भी अब भड़क उठे हैं, तो माफिया शत्रुतापूर्ण हो गए, दुश्मन बन गए हैं सुनील के, जवाबी हमला शुरू कर दिया है। आदु आदिवासी बाहुबली और माफिया ने उसको गंभीर परिणाम भुगतने की धमकी दे दी। सुनील के परिवार, उसकी पत्नी और वृद्ध माता का पीछा किया जा रहा था। उनकी वास्तविक निगरानी में थे, माफियाओं की निगरानी में थे, हर वक्त उनको फॉलो कर रहे थे, जिससे कि उन सभी को मानसिक यातना हो रही थी, यंत्रणा हो रही थी, तनाव हो रहा था। उस समय मामले ने गंभीर रूप धारण कर लिया जब एक बाहुबली उसके ऑफिस में आ गया और उसको छाप छापे मारने इत्यादि बंद करने की धमकी दी और कहा कि उसका हाल उसके पुराने अधिकारियों से अलग नहीं होगा। दस साल पहले तुम्हारे जैसा एक ऑफिसर आया था, उसकी हमने हत्या कर दी थी, तुम भी सुनील बाबू बच के रहना। ऐसी बॉलीवुड की बहुत सारी मूवीज आपने देखी होगी, कुछ नया नहीं है। और यूपीएससी का case study का खास खूबी यह है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से हर साल कम से कम एक या दो case study रिपीट करता है। मतलब जो सिक्स case study आएगी, मिनिमम वन और मैक्सिमम टू case study आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से ही मिल जाएगी। तो 2013 के बाद से 21 तक के जितने पेपर है सारे सॉल्व करने हैं, उन्हीं से case study आएगी, दो तो आई जाएगी।
अब, अब ये क्या कहता है सुनो, कहता है इस स्थिति को संभाल, संभालने के लिए सुनील के पास क्या विकल्प है। तो बहुत सारे बच्चे बोलेंगे अच्छा ए उत्तर लिख रहे हैं, ए लिखना शुरू कर देंगे। इस स्थिति में सुनील के पास तीन विकल्प है, एक, दो, तीन और चार, या चार विकल्प है। फिर बता दोगे इस विकल्प में ये समस्याएं हैं, तो आप सीधा ही चल पड़े, सीधी ट्रेन पकड़ ली। नहीं भाई, आंसर राइटिंग है, तरीका आना चाहिए। इंट्रोडक्शन लिखेंगे पहले। हर case study के अंदर दो तीन चीजें आपको जरूर करनी है। उस case study का इंट्रोडक्शन, उस case study के अंदर कौन-कौन से एथिकल वैल्यूज है जो जुड़े हुए हैं, और उस case study के अंदर कौन-कौन से स्टेक होल्डर है, कौन-कौन से लोगों का हित जुड़ा हुआ है उस case study से। तो पहले इंट्रोडक्शन लिखते हैं इसका। चलो इंट्रोडक्शन लिखते हैं, मैं आपको दिखाता हूं। आपको ऐसे ही लिखना है, सारी case study में आपको ऐसे ही लिखना है। एक प्यारा सा इंट्रोडक्शन मैं देता हूं आपको, इसी को आपको फॉलो करना है हर केस। एक पूरी case study मैं आपको लिख के दिखा रहा हूं, उसके बाद दूसरी case study, आज छह सात case study लेके आया हूं मैं, सारी case study करेंगे। तीन case study 2021 की है और तीन case study 2020 और 19 की है। तो पहला इंट्रोडक्शन लिख रहे हैं बेटा, सीधा ही मैं लिखना शुरू कर रहा हूं। एक लोक सेवक को अपने कर्तव्य निर्वहन के समय अनेक जटिल एवं जोखिमपूर्ण परिस्थितियों का सामना करना पड़ता है। ऐसे ही तो है, जोखिमपूर्ण और जटिल परिस्थिति है, फंसा हुआ है बेचारा सुनील, क्या करे। दी गई case study में सुनील एक ऐसी स्थिति का सामना कर रहा, ऐसी स्थिति का सामना कर रहा है जहां एक और कानून, व्यवस्था, न्याय और लोकहित है, वहीं दूसरी ओर उसका व्यक्तिगत एवं पारिवारिक हित जुड़ा हुआ है। इस तरीके से हम सभी case study का इंट्रोडक्शन लिखेंगे। कोई भी case study हो डायरेक्ट शुरू नहीं करनी बेटा, चाहे उसने सीधा ही लिख दिया हो। सुनो, जैसे case study में उसने सीधा लिखा इस स्थिति को संभालने के लिए सुनील के पास क्या विकल्प है, तो आप ऐसा मत करना कि सीधा विकल्पों पे चले गए ना, पहले फिल्म की भूमिका बांधो, उसका इंट्रोडक्शन लिखो। This is introduction. जल्दी से बताइए, समझ में आया आपको? जल्दी से बताइए बेटा। 250 शब्द है, 250 शब्द है, कोई बड़ा इंट्रोडक्शन नहीं है। 250 शब्द का मतलब जान रहे हो? ये वाला पेज, इसके पीछे वाला पेज, उससे अगले वाला पेज और उससे अगले वाला पेज का भी आधा पेज, इतना मिलेगा आपको। आपको लगेगा कि इतने में मैं लिखूं क्या, समझ गए? तो अगर 40, 30-40 शब्द का इंट्रोडक्शन है तो लिखो। Then ये इंट्रोडक्शन हो गया। इस इंट्रोडक्शन के बाद आप बताओ, अब case study में शामिल हितधारक लिखो, हेडिंग बनाओ, case study में शामिल हितधारक। कौन कौन से लोगों का हित जुड़ा हुआ इस case study से, बता दो मुझे। सुनील व उसका परिवार।
है या नहीं? भाई ये लोग स्टेक होल्डर है, सुनील को उसके परिवार को खतरा है। दूसरा, ऑफिस के लोग भी कुछ गड़बड़ कर रहे हैं, ऑफिस के कर्मचारी, ऑफिस के कर्मचारी है या नहीं? माफिया लोग है, माफिया, माफिया एवं बाहुबली एवं स्थानीय बाहुबली और, और आम जनता, आम या स्थानीय जनता, उनको भी तो डरा धमका रखा है। और सबसे बड़ी बात सरकार खुद है भाई, लॉ एंड ऑर्डर का मुद्दा आ गया, सरकार इसके अंदर स्टेक होल्डर है। तो case study में शामिल हितधारक है, हर case study के अंदर आपको हितधारक लिखने हैं। लिख लिया? फटाफट बताओ, लिखा आपने या नहीं? अब नेक्स्ट लिखो, वो इंट्रोडक्शन लिखा, फिर हितधारक दिखा देंगे, फिर दिखाएंगे case study में शामिल नीतिगत पक्ष और मुद्दे। इस case study में कौन-कौन से मुद्दे शामिल है? पहला, पहला क्या मुद्दा है बताओ? कानून और व्यवस्था है या नहीं? लॉ एंड ऑर्डर, कहां है कानून? माफिया क्या कर रहे हैं वहां पे?
दूसरा कौन कौन सा मुद्दा है? पारिवारिक हित, पारिवारिक हित है भाई। तीसरा साहस, ओके, कि वो साहस दिखाए, साहस बनाम निजी हित। अगर साहस दिखा के उन बाहुबलियों के खिलाफ एक्शन लेता है तो उसकी तो जान का जोखिम है। या जैसे पारिवारिक हित बनाम लोक हित कर लो, यहां पे बनाम लोक हित, परिवार की सोचे या जनता की सोचे। ये case study शुरू हो गई बेटा। इंट्रोडक्शन लिखा हमने, उसमें स्टेक होल्डर्स लिख लिए, उसके बाद हमें खुद आइडेंटिफाई करना होगा कौन कौन से इश्यू इन्वॉल्व है इस case study के अंदर। अब क्वेश्चन पे आएंगे, अब क्योंकि अब प्रश्न शुरू हो रहा है, इस स्थिति को संभालने में सुनील के पास क्या विकल्प है। अब आ रहे हैं हम इस पे, सीधा शुरू नहीं करना, ये ध्यान रखना इस बात को, नंबर नहीं मिलेगा बेटा, वरना बोलोगे हम तो सर बहुत बढ़िया लिख के आए, लेकिन ethics में तो साठ ही नंबर आए, क्यों आए? आर्ट ऑफ आंसर राइटिंग आपके पास नहीं है, लेखन कला नहीं है। अब सुनील के पास, अब चलते हैं वापस सुनील के पास। सुनील के पास उपलब्ध विकल्प क्या है? क्वेश्चन की डिमांड क्या है? सुनील के पास उपलब्ध विकल्प। अब वापस चलते हैं प्रश्न की डिमांड पर। अब लिखते हैं ए, क्वेश्चन में जो पूछा गया ए, सुनील के पास उपलब्ध विकल्प।
अब आप ही बता दो कौन कौन से विकल्प है सुनील के पास। पहला, भाग जाए, ट्रांसफर की अर्जी लगा दे, ट्रांसफर करा ले भाई, है ना, इसको ऊपर वाले को मिटो देना, इसको ट्रांसफर करा सकता है सुनील यहां से अपना। दूसरा, अब सुनील से पहले भी इतने सारे अधिकारी आए होंगे, दस साल पहले किसी को मारा था, यानी कि दस साल के दौरान ऐसा तो है नहीं वहां कोई अधिकारी नहीं आया होगा, अधिकारी आए होंगे, उन्होंने भी मिल बांट के खाया होगा। कद्दू कटेगा तो सब में बटेगा, तो वही है, अवैध गतिविधियों में शामिल हो जाए, शामिल हो जाए एवं आर्थिक लाभ कमाए, खूब पैसा कूटे, है ना, आर्थिक लाभ कमाए। दूसरा विकल्प ये है, है ना, ये विकल्प। एक बच्चा कह रहा सर प्ले लिस्ट बना दो। अरे भाई पहली क्लास है, पहली क्लास का कैसे प्ले लिस्ट बना दे? प्ले लिस्ट तब बनती है जब एक ही टॉपिक पे बहुत सारे लेक्चर लिए हो। ये पहला ही लेक्चर है भाई, समझो। तीसरा, भाई सुनील कहेगा नहीं, इसमें तो सुनील बोलेगा मैं ईमानदार था कुछ भी था। एक और ऑप्शन क्या हो सकता है? सुनील बोले भाई देख मैं ईमानदार आदमी हूं, मैं कमाऊंगा तो नहीं, लेकिन तुम्हें जो करना है कर लो, जो चल रहा है चलाते रहो, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है। यथा स्थिति को बनाए रखे, यथा स्थिति को बनाए रखे, मेरे को शामिल नहीं होना, मैं ईमानदार हूं, मेरे को शामिल नहीं होना, लेकिन मेरे को नहीं करना ये काम, मेरे को जितना एक दो साल यहां रहना है रहूंगा और उसके बाद चला जाऊंगा, पर मेरी फैमिली को, मुझे और परिवार को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, वरना सुनील से बढ़कर तुम्हारा दुश्मन कोई नहीं होगा। चौथा, चौथा क्या है? सत्यनिष्ठा के साथ, कार्यवाही करे और अवैध गतिविधियों को रोके। किस लिए भेजा गया था सुनील को? ईमानदारी, सत्यनिष्ठा, ऊर्जावान, युवा, दुर्वह कार्य करने वाला, किसी से ना घबराने वाला सिंघम था, है ना। तो सिंघम, जिस लिए सिंघम को भेजा गया है वो अपना काम करे। अच्छा, आपको याद आया होगा अभी एम, सेम जो case study है ना बे, बे, बेटा रियल लाइफ पे बेस्ड है, जो मध्य प्रदेश में आपको याद होगा एमपी कैडर के आईपीएस ऑफिसर थे, आ, नरेंद्र करके नाम था उनका। सेम उस पे ही मुद्दे पे बनी हुई ये case study है। माइनिंग का ही इश्यू था, जा रहे थे और उनको फिर मार दिया गया था। डन। हाँ, गाड़ी चढ़ा दी थी उनके ऊपर आईपीएस ऑफिसर। तो पहला देखो प्रश्न ने क्या पूछा था, इस स्थिति को संभालने के पास सुनील के पास क्या विकल्प है। तो आपने चारों विकल्प लिख दिए कि भाई सुनील के पास ये चार विकल्प है, तो ए ऑप्शन कंप्लीट। ओके, और कोशिश करना कि मैक्सिमम तीन से चार है ना, मैक्सिमम तीन से चार ही विकल्प बनाए, तीन से चार विकल्प बनाए। पता चला किसी बच्चे ने दस विकल्प बना दिए, पांचवा विकल्प ये है, छठा विकल्प ये है, सातवां विकल्प ये है, आठवां विकल्प ये है। पांचवें विकल्प में बना दिए कि सुनील एक साल के लिए, छह महीने के लिए अपने परिवार के साथ कुल्लू मनाली में छुट्टी मनाने चला जाए। छठा विकल्प क्या है, सुनील विदेश में स्टडी का बहाना करके चला जाए। मतलब ऐसा काम मत करना, लॉजिकली आप, हाँ लॉजिकली विकल्प देना आप वहां पे। तो मैक्सिमम तीन से चार विकल्प देने हैं और लॉजिकली देने हैं। अगला मुद्दा जो इसने बोला था, आपके द्वारा इस इन विकल्पों का आलोचनात्मक मूल्यांकन कीजिए। इन चारों विकल्पों का पॉजिटिव और नेगेटिव बताना है। ट्रांसफर कराने से क्या फायदे क्या नुकसान, अवैध गतिविधियों में शामिल हो जाने के आलोचनात्मक मूल्यांकन, इसके फायदे क्या है नुकसान क्या है, यथास्थिति को बनाए रखने का फायदा क्या है नुकसान क्या है, और उन पे कार्यवाही करने का फायदा क्या है और नुकसान क्या है। अब सेकंड वाले बी ऑप्शन पे चलेंगे। बी ऑप्शन, ट्रांसफर अगर करा लेता है।
लिख लिया आप सभी ने। अब मैं लिखता हूं ऑप्शन बी। बी में, बी में जो हमारा पहला विकल्प था, यदि ट्रांसफर करा ले तो इसके लाभ क्या होंगे बताओ, बेनिफिट्स क्या है ट्रांसफर कराने का, पहला बेनिफिट बताओ। ट्रांसफर कराने का पहला पहला यह है कि निजी और पारिवारिक जोखिम, निजी व पारिवारिक सुरक्षा का जोखिम समाप्त, जोखिम समाप्त हो गया, उसको कोई तकलीफ नहीं है अब, है ना। अब दूसरा कोई सुनील आए वो जाए, मैं तो नहीं जा रहा। पहला बेनिफिट ये हो गया। और जितनी भी नैतिक दुविधाएं थी, समस्त नैतिक दुविधाओं का समाधान। ये लो, बढ़िया हो गया ना, टेंशन ही कुछ नहीं है ना, फैमिली को टेंशन ना, यंत्रणा ना कुछ, मेरे को साहस के साथ जाऊं या कानून व्यवस्था बनाऊं या लोक हित के साथ जाऊं, पारिवारिक हित के साथ जाऊं, मेरा सारा ही टेंशन खत्म हो गया। लेकिन नुकसान, इज्जत, इज्जत का क्या होगा? ईमानदार, बेबाक, ऊर्जावान। तो इसके नुकसान क्या होंगे? ये तो लाभ थे, इसी के हानि क्या होगी? चलो हानि यहीं लिख देते हैं, हानि, इस स्टेप की हानि क्या है? पहला, अवैध, आप अफसर थे, लोक सेवक थे, आपका तो काम ही यही था लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना, तो अवैध गतिविधियों को, अवैध खनन को बढ़ावा, उस पर तो कोई रोक नहीं लगी। दूसरा, आप भगोड़े निकले, एस्केपिस्ट निकले, पलायनवादी दृष्टिकोण, पलायनवादी क्या है? ये विकल्प है। आपको अंतरात्मा का संकट हो जाएगा भाई, अंतरात्मा, रात को जब सोओगे अंतरात्मा का संकट है ना।
क्या करने आया था मैं, क्या कर रहा हूं, दो दो चार माफियाओं से और बाहुबलियों से डर गया मैं। और आपकी छवि को नुकसान भयंकर। एक एक सत्यनिष्ठ व साहसी लोक सेवक की छवि को, लोक सेवक की छवि को नुकसान हुआ। कह रहे कौन, कहीं जाएंगे फिर ट्रांसफर करा लेंगे, कहीं और जाएंगे। अच्छा सुनील बाबू, अच्छा वो ही सुनील बाबू जो डर के भाग रहे थे माफियाओं से, इज्जत नहीं रही। और क्या पता जहां से ट्रांसफर करा के दूसरी जगह चले गए वहां कोई खतरा नहीं होगा, हो सकता है खतरा उधर भी हो, यह भी तो हो सकता है ना, उधर भी खतरा हो। सेम प्रॉब्लम दूसरी जगह भी वो फेस कर सकते हैं। दूसरा विकल्प क्या था? अभी तो हमें सिर्फ उसने बोला आलोचनात्मक मूल्यांकन करना है भाई, इसका लाभ क्या है, इसका हानि क्या है। दूसरा विकल्प क्या था हमारे पास? दूसरा विकल्प क्या था? अवैध गतिविधियों में शामिल हो जाए, अवैध गतिविधियों में शामिल हो जाए। इसके फायदे क्या है, पहले इसका लाभ देखते हैं। इससे भी पारिवारिक और निजी जोखिम तो समाप्त हो गया, अब क्यों उसको बाहुबली माफिया क्यों परेशान करेगा? तो पारिवारिक और निजी जोखिम समाप्त, ये समाप्त हो गया, ये लो कोई दिक्कत नहीं है, समाप्त है। दूसरा आर्थिक लाभ भी मिलेगा भाई, पैसा मिलेगा, है ना, आर्थिक लाभ। और क्या होगा? बाहुबलियों वह माफिया की नजर में अच्छा हो जाएगा। कितना अच्छा अफसर है, बिल्कुल भी परेशान नहीं करता। ये बेनिफिट है। उल्टा अगर आपको कोई और दिक्कत आएगी तो आप बोल दोगे बाहुबली जी, माफिया जी, ये प्रॉब्लम आ रही है, करो इसका सॉल्यूशन। नुकसान क्या है इसका? नुकसान या हानि क्या है इसका, आप बताओ, कौन बच्चा बताएगा इसका लॉस क्या है? लॉस क्या है? लॉस क्या होगा? बच्चे कह रहे सर बाहुबली लिख सकते हैं पेपर में। हाँ बेटा, खुद case study में बाहुबली लिखा हुआ है तो आप क्यों नहीं लिख सकते? नुकसान क्या है? पहला, न्याय की भावना के विरुद्ध है ये, न्याय की भावना के विरुद्ध। भारतीय संविधान में जो न्याय का दृष्टिकोण अपनाया तो न्याय न्याय की भावना के विरुद्ध है ये। स्थानीय लोगों के अधिकारों का उल्लंघन है, स्थानीय लोगों के अधिकारों का उल्लंघन। उनको राइट्स थे भाई, उनको प्राकृतिक संसाधन उनके भी है, अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है। क्यों? क्योंकि प्राकृतिक संसाधन सभी के हैं, प्राकृतिक संसाधन सभी के हैं। उसके साथ इन बाहुबलियों के जो और ज्यादा मोटिवेट होंगे, बाहुबली व माफिया के जो इरादे हैं क्या होंगे? सशक्त हो जाएंगे और भी। लेकिन एक और समस्या है, आज तो आप शामिल हो रहे हैं, कल को कोई इंक्वायरी बैठ गई, कोई जांच बैठ गई आपके ऊपर, निकालो सुनील बाबू का है ना रिकॉर्ड, क्या कर रहे हैं, इतना संपत्ति, इतना पैसा, आईफोन, इतना जमीन है ना, बड़ी बड़ी गाड़ी, बड़ा बड़ा जमीन कहां से लेके आए, तो भविष्य में जॉब को खतरा। ये लो खतरा।
कानून और व्यवस्था तो गई, no law and order, muscle power, लिखो जितना लिख सकते हो बेटा। एक एक फर्क है, मैं सोल्व नहीं कराता तो आपसे सौ शब्द मुश्किल से लिखे जाते, हंड्रेड, वन ट्वेंटी फाइव इतने में एंड हो लेते। अभी आपको लगता है कि आप तीन सौ भी लिख दोगे, मतलब जिस पैटर्न से हम आगे बढ़ रहे हैं ना, आपको लगता है सर तीन सौ भी लिखाओगे ना तीन सौ भी लिख देंगे, आप क्या बात कर रहे हो, ढाई सौ तो कुछ भी नहीं है, ऐसे चुटकी मार के सॉल्व कर देंगे, प्रैक्टिस करनी है बस। थर्ड विकल्प क्या था? तीसरा विकल्प यथा स्थिति को बनाए रखे। तीसरा विकल्प था यथा स्थिति को बनाए रखे, कम से कम जॉब को तो खतरा नहीं है, यथा स्थिति को बनाए रखे। अपना क्या जाता है, जो कर रहे हैं करने दो, अपने को तो दो साल टाइम पास करना है, बाद में करा लेंगे ट्रांसफर ट्रांसफर। इसका लाभ क्या होगा? वही पारिवारिक और निजी जोखिम समाप्त, पारिवारिक व निजी जोखिम समाप्त हो गया ना, उसको क्या खतरा है? करो भाई माफिया लोगों, बाहुबली, आपको जो करना है करो। ऑफिस के भी बहुत सारे कर्मचारी थे, अगर आप उनके खिलाफ कठोर कदम उठाओगे वो आपके क्या हो जाएंगे, विरोधी हो जाएंगे। तो ऑफिस का माहौल बढ़िया, कार्यालय का माहौल का अच्छा माहौल, क्योंकि कर्मचारियों को कोई आपत्ति नहीं। बढ़िया है ना? वो बोलेंगे कुछ नहीं सुनील बाबू, क्योंकि ऑफिस के कर्मचारी उनसे बाहुबलियों से माफियाओं से जुड़े हुए हैं, खूब मजा ले रहे हैं। वो बोलेंगे सुनील बाबू बहुत अच्छे इंसान हैं, ये अपनी दुनिया में मस्त है, सुबह आते हैं दस बजे, शाम को पांच बजे चले जाते हैं, जो दुनिया में हो रहा है होने दो, इनको ना रेत खनन से कोई मतलब। बोलेंगे यार बड़ा अच्छा अफसर आया है।
और हो सकता है इसका कुछ आर्थिक लाभ भी मिल जाए, वो शामिल नहीं है लेकिन होली दीपावली पे कुछ गिफ्ट आ सकता है, आर्थिक लाभ की संभावना है, होली दिवाली पे आ जाएंगे कुछ गिफ्ट विफ्ट, न्यू ईयर पे। तो ये स्टेटस को है, लेकिन इसका नुकसान क्या है? देखो इस स्टेटस को का भी नुकसान है। नो लॉ एंड ऑर्डर, कानून और व्यवस्था नहीं है। कहते नहीं, गलत को सहन करना भी गलत का हिस्सा बनना जैसा है। गलत को सहन करना गलत को बढ़ावा देना है। और लोकहित प्रभावित हो गया, लोकहित प्रभावित है, जनता के बारे में सोचा ही नहीं। शासन की या सरकार की, सरकार की खराब छवि, सरकार की खराब छवि, कुछ नहीं होता है ना, सब यही बोलेंगे, सब अफसर एक जैसे होते हैं। शासन सरकार की खराब छवि और आपके व्यक्तिगत मूल्य, व्यक्तिगत मूल्य, आप अपने आप को साहसी समझते थे, है ना, आप अपने आप को सत्यनिष्ठ समझते थे, के साथ समझौता, कॉम्प्रोमाइज। कौन सा सेंटेंस बार बार लिखा? ये अभी ये तो दिखाना ही पड़ेगा ना, ये ये बार बार लिखने से आप ऑप्शन तलाश रहे हो बेटा, जस्ट लाइक आपके रीजनिंग में ऐसा ही होता है कि इसके ये बेनिफिट, ये फायदा, ये नुकसान, इससे कोई नंबर नहीं कट, आपको हर हर ऑप्शन को इवेल्युएट करना है। तो दो तीन चीजें तो कॉमन रहेगी ना, परिवार और निजी हित तो उसका बेसिक स्टेक होल्डर ही वो है, one of the major stake holder है। जो सुनील फंसा है दुविधा में, अपने पारिवारिक और निजी हित के कारण ही तो फंस गया। उसके परिवार को खतरा ना होता, उसको खतरा ना होता तो वो तो खूब निकलता। फिर चौथा विकल्प क्या था? अपने कर्तव्यों का निर्वहन करे। चौथा विकल्प, ईमानदारी पूर्वक कर्तव्यों का निर्वहन। किसके साथ? पारिवारिक सुरक्षा के साथ। वो प्रशासन से डिमांड करे भाई फैमिली को खतरा है, है ना, ठीक है मैं ईमानदार अफसर हूं, मैं युवा हूं, मैं तूफानी हूं, लेकिन मेरे परिवार को सुरक्षा देना पड़ेगी। तो अगर वो अपने पारिवारिक सुरक्षा को सुनिश्चित करते हुए ईमानदारी पूर्वक कर्तव्यों का निर्वहन करेगा तो इसके लाभ क्या होंगे? बताओ, इसके लाभ क्या होंगे? बेनिफिट क्या है? बेनिफिट क्या है? अवैध गतिविधियां समाप्त, अवैध गतिविधियां समाप्त हो गई। दूसरा, पारिवारिक एवं निजी सुरक्षा सुनिश्चित, पारिवारिक व निजी सुरक्षा सुनिश्चित होगी। भाई उसको सिक्योरिटी मिल गई, होगी या नहीं होगी? और न्याय की भावना के अनुरूप है, न्याय की भावना के अनुरूप। प्राकृतिक संसाधनों का लाभ सभी को मिलेगा, प्राकृतिक संसाधनों का लाभ सभी को मिलेगा। लेकिन नेगेटिव क्या है इसका? नुकसान। इसके साथ भी तो कुछ समस्याएं हैं बेटा। एक खतरा तो हमेशा ही रहेगा, जिस दिन सिक्योरिटी में चूक उस दिन हो सकता है सुनील जी का, तो निजी और पारिवारिक खतरा बना रहेगा। नुकसान क्या है? निजी व पारिवारिक खतरा बना रहेगा, बना रहेगा या नहीं? और नुकसान तो है बेटा। अच्छा चलो सुनील को तो सिक्योरिटी दे दी, अब सुनील के साथ पूरी टीम होगी ना भाई, सुनील अकेला थोड़े ही ना लड़ रहा है, अपने ऑफिस के चार पांच लोगों को भी तो लेके लड़ रहा होगा ना। तो सुनील को तो सुरक्षा मिल गई, और सुनील के साथ वालों का क्या?
सुनील की टीम के सदस्यों पर भी खतरा। बहुत सारी मूवीज देखी होगी ना बॉलीवुड की, हीरो तो प्रोटेक्टेड फील कर रहा है, उसको तो चार बॉडीगार्ड मिल गए, उसके साथ के दो कांस्टेबल, हेड कांस्टेबल और इंस्पेक्टर वो लपट गए। खाकी मूवी देखी होगी ना, खाकी, अक्षय कुमार, अमिताभ बच्चन, अजय देवगन, यही तो होता है। बहुत सारी मूवीज में ये होता है, आपके जो टीम मेंबर्स निकलने लगते हैं। तो ये चार ऑप्शन थे, इन चारों ऑप्शन का हमने मूल्यांकन कर दिया। बी, जो बी वाला था ना, बी में हमने क्या करना था बेटा, देखो आपके द्वारा सूचीबद्ध विकल्पों का आलोचनात्मक मूल्यांकन, यानी कि ये वाला पार्ट भी हम कर चुके, ये भी कर चुके, ये भी कर चुके। अब तीसरा क्या पूछता है, अब आपके विचार से जो उसने चार विकल्प बनाए थे उनमें से सबसे ज्यादा उपयुक्त विकल्प क्या होगा और क्यों। अब आपको सी का जवाब देना है। जवाब दो, आपके हिसाब से कौन सा, बताओ कौन सा विकल्प सही है, कौन से विकल्प का चयन करोगे, बताओ मुझे। लास्ट वाला, तो विकल्प चार के साथ है ना, विकल्प चार का चयन किया जाए। अब इसको एक्सप्लेन करो क्यों, अब आपको एक्सप्लेन करना होगा क्यों विकल्प चार के साथ क्यों, क्योंकि विकल्प चार के साथ ही कर्तव्यों का समुचित निर्वहन होगा, लॉ एंड ऑर्डर एस्टेब्लिश होगा, संवैधानिक और कानून, संविधान और कानून की स्थापना होगी। लिखो अब वो सारे शब्द भारी भरकम। संवैधानिक एवं कानूनी दायित्वों एवं कर्तव्यों का निर्वहन होगा या नहीं? विकल्प चार से ही कर सकते हो, बाकी तीनों विकल्प तो कमजोर थे, संविधान और कानून के अगेंस्ट थे। लोकहित सुनिश्चित होगा, लोकहित सुनिश्चित क्योंकि संसाधनों का समुचित उपयोग, संसाधनों का समुचित उपयोग है ऐसा या नहीं? तीसरा, आपका नदी का सैंड माइनिंग कर रहे हैं, रिवर का भी अपना एक इकोसिस्टम है, तो आप लिखो नदी पारिस्थितिक तंत्र की स्थापना। अवैध खनन हो रहा है ना भाई, रिवर, रिवर का भी तो अपना एक इकोसिस्टम है, उसके भी तो जीव है, आपने इलीगल माइनिंग कर रहे हो, उसको भी, उसके इकोसिस्टम को नुकसान है। चौथा, अवैध गतिविधियों में शामिल लोगों के विरुद्ध कठोर कार्रवाई, भविष्य में लोगों के समक्ष एक उदाहरण जिससे कोई अन्य इस प्रकार की गतिविधियां ना करे, इस प्रकार की गतिविधि न करे। कैसा रहा? समझ में आ रहे हैं? बच्चे कह रहे हैं सर ये ढाई सौ साढ़े तीन सौ शब्द हो गया, नहीं हुआ। मुझे पता था आप जैसे कुछ क्रांतिकारी युवक, ये एक सेम case study है बेटा, सेम case study है, इस पेज पे और इस पेज पे समाप्त हो गई है, ये वाला पेज और ये वाला पेज, दी एंड। तो कैसे आप बोल रहे हो साढ़े तीन सौ? कोई लिख सकता है दो पेज में साढ़े तीन सौ शब्द लिख सकता है? इसलिए मुझे क्वेश्चन करने से पहले थोड़ा अपने आप को क्वेश्चन करो, है ना, टीचर को डाउट मत करो।
ना, यहां भय का वातावरण पैदा ना करो, समझे? कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि ठीक है, और बताओ। आप एक बच्चा कह रहा सर लेकिन मैं साढ़े तीन सौ लिख सकता हूं। अरे आप एक हजार लिखो ना, आपको रोक कौन रहा है? <clears throat> आपको कौन रोक रहा है भाई? <clears throat> आप तीन हजार लिख दो, है ना, सारे क्वेश्चन काट देना, बोलना कि एक ही case study लिखेंगे हम तीन हजार शब्द में पूरे पेपर में। अब कंक्लूजन तो बाकी है भाई, अभी कंक्लूजन लिखना है दो लाइन का। अब कंक्लूजन लिखते हैं। अब कंक्लूजन, ये हमने सब कुछ लिख दिया, आपके विचार से क्या सही है हमने बता दिया, सुनील को ये करना होगा। अब कंक्लूजन पे चलते हैं। अब कंक्लूजन, जैसे इंट्रोडक्शन लिखा था ना, जैसे इंट्रोडक्शन लिखा था सेम वैसे कंक्लूजन लिखेंगे कि लोक सेवा। अब कंक्लूजन लिख रहे हैं लास्ट की ढाई तीन लाइन, लोक सेवा एक जोखिम युक्त सेवा है जिसमें धैर्य के साथ साथ साहस जैसे, क्योंकि अल्टीमेटली उसने साहस का परिचय दिया, साहस जैसे मूल्यों का समुचित निर्वहन करना होता है, क्योंकि साहस से ही, साहस से ही न्याय की स्थापना होती है। ये लो, खत्म। इंट्रो लिखा, case study में शामिल हितधारक लिखे, नीतिगत मुद्दे लिखे, फिर हमने विकल्पों का चयन किया, विकल्पों का आलोचनात्मक मूल्यांकन किया, किस विकल्प के साथ जाए ये बताया और लास्ट में कंक्लूजन कर दिया हमने। तीन पेज मिलेंगे यूपीएससी में आपको एक case study को सॉल्व करने के लिए तीन पेज मिलेंगे और मेरे हिसाब से तीन पेज में ही आपका ये आया होगा। पेपर में सिक्स पेपर में सिक्स Case Studies आएगी बेटा, ढाई सौ शब्दों की। तो मैं तो मैं उम्मीद उम्मीद कर रहा हूं कि आप लोग case study को समझ पाए हो। समझ पाए बेटा? दिमाग में वो सारी चीजें रखना है, सबकी भलाई किसमें है, न्याय क्या कहता है, अधिकार क्या कहते हैं, ओके, आपका वर्च्यू क्या कहता है, आपको मैक्सिमम लोगों का बेनिफिट किसमें है, वो सारी चीजों को आधार बना के हमने लिखा है इसको। अब एक और case study दिखाता हूं आपको। लाइक करो, पहले लाइक करो भाई, ठीक है, session को लाइक करो, एक बार आप लाइक करो session को, एक बार session को लाइक करो, फटाफट लाइक कर दो इसको। बच्चे कह रहे सर जैसे आपने लिखा हम भी वैसे ही लिख सकते हैं क्या? तो वैसे ही तो लिखना है बेटा, और मैंने लिख के क्यों बताया है आपको? मेरे लिखने का उद्देश्य यही था कि आप भी समझ पाओ इसको।
अगली case study पे चलते हैं। ये लो, 2021 का जो मेंस हुआ था यूपीएससी, उसी में आई थी ये case study. सुन लो, बहुत प्यारी case study है ये भी। कहता है आप एक मध्यम वर्गीय शहर, है ना, मिडिल क्लास सिटी में एक डिग्री कॉलेज के वाइस प्रिंसिपल हो। चलो वाइस प्रिंसिपल हो भाई आप, है ना, वाइस प्रिंसिपल हो डिग्री कॉलेज के, और प्रधानाचार्य हाल ही में सेवानिवृत्त हुए हैं। इस डिग्री कॉलेज के जो प्रिंसिपल है वो अभी उनका रिटायरमेंट हुआ है, और प्रबंधन यानी कि जो कॉलेज का मैनेजमेंट है उनके रिप्लेसमेंट की तलाश कर रहा है। समझ रहे हो ना सिचुएशन को? यह भी माना जाता है, यह भी माना जाता है कि प्रबंधन आपको यानी कि वाइस प्रिंसिपल को प्रधानाचार्य के रूप में पदोन्नत कर सकता है, यानी कि आपका प्रमोशन करके आपको प्रिंसिपल बनाया जा सकता है। इसी बीच इसी बीच वार्षिक परीक्षा यानी कि एनुअल एग्जाम हो रहे हैं कॉलेज के। एनुअल एग्जाम के दौरान विश्वविद्यालय से आए एक उड़न दस्ता, है ना, उड़न दस्ता है बेटा, फ्लाइंग जिसको आप बोलते हो कि फ्लाइंग आ गई, फ्लाइंग जिसको आप बोलते हो फ्लाइंग स्क्वाड, कहते नहीं कॉलेज में, अरे फ्लाइंग आ गई, बच लो बच लो, जो नकल वकल कर रहा हो सेट हो जाओ सब। तो कहते हैं वार्षिक परीक्षा के दौरान विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी से आए एक फ्लाइंग स्क्वाड ने दो छात्रों को अनुचित तरीके का उपयोग करते हुए, ये दो छात्र हैं इनको पकड़ लिया भाई, दो छात्रों को अनुचित तरीका का उपयोग करते हुए रंगों हाथे पकड़ लिया। कॉलेज का एक वरिष्ठ व्याख्याता, एक सीनियर लेक्चरर है ना, टीचर एक, व्यक्तिगत रूप से इन छात्रों को इस कार्य में मदद कर रहा। कौन टीचर ऐसे मदद करता है? अगर कर रहा है तो कुछ ना कुछ गड़बड़ होगी। तो एक लेक्चरर व्यक्तिगत रूप से इन छात्रों को नकल करते हुए मदद कर रहा था। यह वरिष्ठ व्याख्याता मैनेजमेंट का करीबी भी माना जाता है, कॉलेज मैनेजमेंट में काफी इसका साख है। उनमें से एक छात्र, यानी कि जो दो छात्र गलत काम कर रहे थे उनमें से एक छात्र तो स्थानीय राजनेता का बेटा है। ओके, पॉलिटिशियंस, लोकल पॉलिटिशियंस का बेटा है भाई एक तो।
जो कॉलेज को वर्तमान प्रतिष्ठित विश्वविद्यालय से संबंधन कराने में मददगार रहा था। यानी कि जो ये पॉलिटिशियन है, इस पॉलिटिशियन ने इस कॉलेज को यूनिवर्सिटी से एफिलिएट कराने में हेल्प की थी। एक तो उसका बेटा है, दूसरा एक स्थानीय बिजनेसमैन का बेटा है, स्थानीय व्यवसायी का बेटा है, जिसने कॉलेज चलाने के लिए अधिकतम धन दान दिया था। एक ने पैसा दिया, एक ने एफिलिएशन, बिजनेसमैन और पॉलिटिशियन। आ गया समझ में कहानी, पूरी मुद्दा समझ में आ गया? आप कॉलेज के वाइस प्रिंसिपल हो, प्रिंसिपल साहब रिटायर हो चुके हैं, मैनेजमेंट सोच रहा है एक नया प्रिंसिपल बनाए और ऐसा माना जाता है कि आपको प्रिंसिपल बनाने की सोच रहे हैं। उसी दौरान क्या हुआ, कॉलेज का एनुअल एग्जाम हो रहा था, दो बच्चे नकल या अनुचित तरीकों का इस्तेमाल कर रहे थे और उसमें एक आपका सीनियर कॉलेज लेक्चरर शामिल था और वो कॉलेज लेक्चरर मैनेजमेंट के नजदीकी है। और ये दो जो बच्चे नकल कर रहे थे, एक लोकल पॉलिटिशियन का बच्चा है, उस पॉलिटिशियन ने आपके कॉलेज को यूनिवर्सिटी से एफिलिएट कराया था, उसमें मदद की, और दूसरा बिजनेसमैन का बच्चा है जो आपके कॉलेज को फंड देता है। चलो फिर क्या है, आपने इस दुर्भाग्यपूर्ण घटना के बारे में तुरंत प्रबंधन को सूचित किया। हाँ, वाइस प्रिंसिपल थे, भागे भागे गए, मैंने अरे क्या हो गया, स्क्वाड आई हुई थी और दो बच्चे पकड़ लिए, एक पॉलिटिशियन का था, एक बिजनेसमैन का था। तो आपने प्रबंधन को सूचित किया, प्रबंधन ने आपको, मैनेजमेंट कहता है आपको कि किसी भी कीमत पर यह फ्लाइंग स्क्वाड के साथ, मतलब जो यूनिवर्सिटी से फ्लाइंग स्क्वाड आई थी, उड़न दस्ता आया है, फ्लाइंग स्क्वाड के साथ इस मुद्दे को हल करने के लिए कहा कि वाइस प्रिंसिपल साहब आप इसका समाधान करें। उन्होंने आगे कहा कि इस घटना से न केवल कॉलेज की छवि खराब होगी, बल्कि राजनेता और व्यवसाय भी कॉलेज के कामकाज के लिए बहुत महत्वपूर्ण व्यक्ति है, भविष्य में भी काम आएंगे। अब उन्हीं के बच्चे फंस गए। आपको यह भी इंडिकेट कर दिया गया कि प्रधानाचार्य के रूप में आपकी आगे की पदोन्नति, कि आपको वाइस प्रिंसिपल से प्रिंसिपल तब बनाएंगे जब आप उड़न दस्ते के साथ मुद्दे को हल करने की अपनी क्षमता पर निर्भर करती है। अगर आपने इश्यू रिजॉल्व कर दिया, मामले को सलटा दिया, तो आपको प्रिंसिपल बना देंगे। चलो इसी दौरान इसी दौरान एक और समस्या आ गई। आपके प्रशासन के अधिकारी ने सूचित किया कि छात्र संघ, स्टूडेंट यूनियन के कुछ सदस्य इस घटना में शामिल वरिष्ठ व्याख्याता, सीनियर लेक्चरर और छात्रों के खिलाफ कॉलेज के गेट के बाहर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं और दोषियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। बिल्कुल अगेन बॉलीवुड की मूवी की कहानी रचा दी है।
ऐसी आपने बॉलीवुड की एक दो मूवी आई थी। कहानी समझ में आ गई, पूरी case study समझ में आ गई आपको? फटाफट बताओ case study समझ में आई या नहीं? अब क्या कहता है इस मामले में जो पूरा case study है इसमें कौन-कौन से एथिकल इश्यूज इन्वॉल्व है, कौन-कौन से मुद्दे हैं इसके अंदर, और वाइस प्रिंसिपल के रूप में आपके पास कौन-कौन से विकल्प है, और जितने भी विकल्प है उनका आलोचनात्मक रूप से आपको परीक्षण करना है और आप कौन से विकल्प को अपनाएँगे और क्यों। बिल्कुल पिछले वाली case study है, सेम इंट्रोडक्शन रखेंगे, सेम स्टेक होल्डर रखेंगे, सेम हमारे पास कौन से नैतिक मुद्दे हैं, कौन से हमारे पास विकल्प है, हर विकल्प का मूल्यांकन और लास्ट में हम किस विकल्प के साथ जाएँगे ये बता देंगे और कंक्लूजन कर देंगे। अब इंट्रोडक्शन क्या लिखेंगे इसका, इंट्रोडक्शन बताओ। इंट्रोडक्शन कौन बच्चा बताएगा, इंट्रोडक्शन में क्या लिखेंगे, कोई बताएगा? तो लिख सकते हैं बेटा, खुद सोचो, ये इंट्रोडक्शन कोई आपको अलग से नहीं आएगा, आपने इतना सब कुछ पढ़ा है, आपको देखो ये पूरा case study आपको समझ में आ गया, एजुकेशनल सिस्टम पे बेस्ड है और एजुकेशन किसी भी देश के भविष्य का निर्माण करती है। एजुकेशन जितना क्वालिटी वाली होगी उस देश का और समाज का भविष्य उतना ही उज्जवल होगा। और अगर आपके उस एजुकेशन सिस्टम में कोई फॉल्ट है तो वो आपके बेहतर भविष्य का निर्माण नहीं कर पाएगी। यही है भाई, इसका अगर क्रक्स निकालो तो यही तो है, एजुकेशन सिस्टम में कमियों को दिखाया गया है। तो लिख सकते हैं इंट्रोडक्शन। देखो, किसी भी, किसी भी सामाजिक एवं आर्थिक व्यवस्था के विकास में मानव पूंजी ऑब्लिक या संसाधन, मानव पूंजी या मानव संसाधन का महत्वपूर्ण भूमिका होती है। ह्यूमन कैपिटल पे लेके आ गए हम सीधा। शिक्षा किसी भी देश के भविष्य का आधार होती है। दी गई case study case study में शिक्षा प्रणाली से जुड़ी कुछ कमियों को दिखाया गया है, को बताया गया है, जो न तो नैतिक है एवं न ही कानूनी। कैसा रहा? आप कुछ भी लिख सकते हैं, है ना, आप कुछ भी लिख सकते हैं कैसे भी, पर एक इंट्रोडक्शन लिखना है आपको। ऐसे नहीं मुंह उठाया और दी गई case study में प्रधानाचार्य के सामने उपलब्ध विकल्प, उप प्रधानाचार्य के सामने विकल्प, और उनका सीधा मूल्यांकन करने लगे आप। फर्स्ट हुआ।
बच्चे कह रहे हैं सर कोटेशन भी डाल सकते हैं क्या? अगर आपके पास कोई अप्रोप्रिएट कोटेशन है तो इसके बाद आप यूज कर सकते हैं उसको, है ना। एक लाइन की दो लाइन की कोई कोटेशन है तो आप यूज कर सकते हैं। अब ये बात तो स्पष्ट हो गई, ये हमारा इंट्रोडक्शन हो गया। अब ये इस और हम लिखते हैं case study में शामिल हितधारक। case study में शामिल हितधारक कौन से है, अब बताओ। ये इसको लिखो और आप बताओ case study में शामिल हितधारक कौन है, कौन है case study में शामिल हितधारक, बताओ बेटा। पहला हितधारक कौन है? उप प्रधानाचार्य जी को आपने फालतू में ही लपेट दिया, लालच दे रहे हो उसको। वाइस प्रिंसिपल, उप प्रधानाचार्य, उनको आपने शामिल कर दिया। दूसरा, आपके एक वरिष्ठ व्याख्याता है, एक वरिष्ठ व्याख्याता लेक्चरर है आपके कॉलेज के ही एक सीनियर लेक्चरर है, वो भी शामिल है। वो तो नकल ही करा रहे थे बिठा के। उसके बाद खुद कॉलेज की छवि है ना, कॉलेज की छवि इसमें शामिल है, नुकसान होगा उसको। नकल करने वाले छात्र, वाले छात्र, उसके साथ यहीं पे लिख दो, अब वो नकल करने वाले छात्र है तो स्थानीय राजनीतिज्ञ और उनका एक कौन हो गया, बिजनेसमैन, वो भी तो आ गए ना, उनके बच्चे कर रहे थे कार्य। उसके बाद कौन है, स्टूडेंट यूनियन, छात्र संघ, वो धरना दे रहा है भाई, बैठ गया सामने, कॉलेज के सामने बैठ गया छात्र संघ। और कौन है, कॉलेज का मैनेजमेंट, और सबसे बड़ा आम जनता, उसको क्वालिटी एजुकेशन तक एक्सेस का राइट है। ये सब स्टेक होल्डर है।
इतने सारे लोग जुड़े हुए हैं। अब आप सोचो क्या करोगे, सोचो अधिकार, सबको बराबर पढ़ने का, आगे बढ़ने का अधिकार है, समान अवसर मिले, और अगर आपने किसी को चीटिंग करा दी तो अवसरों के साथ गड़बड़ किया है आपने। अधिकार के आधार पे भी ठीक नहीं चल रहा मामला। सेकंड, जस्टिस, न्याय, न्याय तो कदापि नहीं है। आप किन्हीं लोगों को आगे बढ़ने में हेल्प कर रहे हो, चीटिंग करा रहे हो, कहीं का न्याय। अधिकतम लोगों का अधिकतम किसमें बेनिफिट होगा? उन दो बच्चों को बचाने में बेनिफिट है या, या बाकी सब बच्चों को क्वालिटी एजुकेशन मिलने में, या शिक्षा प्रणाली में जो कमी आई है उसको दूर करने, किसमें लाभ है? ओके, कॉमन गुड एजुकेशन मैंने बताया था, सबकी भलाई है, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा सबकी भलाई है। और वर्च्यू, सत्यनिष्ठा, आपकी ईमानदारी आ गई ना यहां पे, तो यानी कि हम case study को सॉल्व कर लेंगे। एक साथ चारों पांचों पैरामीटर पे सोचो, और शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म सोचना। शॉर्ट टर्म में अगर आपने इन पॉलिटिशियंस के बच्चों को बचा लिया तो लॉन्ग टर्म में आपके कॉलेज की छवि को नुकसान, बोलेंगे फ्रॉड कॉलेज है, नेताओं की और बिजनेसमैन का दबदबा है उस कॉलेज में, तो छोड़ो, सब नकल से ही पास होना है। तो case study तो सॉल्व है, ओपन एंडेड केस है। कितना आसान लग रहा है ना अभी आपको। बच्चे बोल रहे सर जी भूख लगी है, हाँ जैसे मैं तो पकौड़े खा रहा हूं यहाँ, है ना, पनीर की रेसिपीज आ रही है अभी मेरे पास, कढ़ाई पनीर आया अभी अभी तो मैंने दो गिलास जूस पिया है आपके सामने। <laughs> तो अब case study में शामिल नैतिक दुविधाएं, साफ पूछा है क्वेश्चन में, case study में शामिल नैतिक मुद्दे कौन से हैं। सीधा आ जाएंगे इस बार, तो सीधा आ गए हमारे case study में शामिल नैतिक मुद्दे। ए, case study में, में शामिल नैतिक मुद्दे, बताओ कौन कौन से मुद्दे हैं, कौन कौन से आपके सामने दुविधाएं हैं, बताओ कौन कौन सी दुविधाएं हैं, कौन कौन सी दुविधाएं हैं।
पहला, साधन बनाम साध्य, साधन बनाम साध्य, मींस वर्सेस एंड। वो बच्चे क्या करना चाहते हैं जो नकल कर रहे हैं, इसका मतलब वो क्वालिफाई, वो एडवोकेट होना चाहते हैं, जो भी कॉलेज का एग्जाम पास करना चाहते हैं, लेकिन तरीका क्या है, गलत। और गांधी जी क्या बोलते हैं, उन साध्य को छोड़ दो जिनके साधन गलत हो। साधन और साध्य की पवित्रता होना चाहिए। तो साधन बनाम साध्य है। दूसरा, दूसरा क्या है भाई, आपका, आपका जो सत्यनिष्ठा है कि आप एक ईमानदार, एक बढ़िया प्रिंसिपल रहे हो, वाइस प्रिंसिपल, सत्यनिष्ठा बनाम निजी हित, बनाम निजी हित। अगर आपको बोल दिया कि आपको वाइस प्रिंसिपल से प्रिंसिपल बना देंगे तो आपका निजी हित, और दूसरी तरफ क्या है, आपको ईमानदारी और सत्यनिष्ठा से काम करना है। एक दुविधा ये हो गई, नैतिक मुद्दा दूसरा। तीसरा, विद्यालय को फंड मिलने वाला है, महाविद्यालय का फंड रुक जाएगा भाई। महाविद्यालय फंड बनाम क्या हो गई कि पारदर्शिता व वस्तुनिष्ठता। वस्तुनिष्ठता मतलब आप फैक्ट बेस काम करोगे, वस्तुनिष्ठता जिसको सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिविटी बोलते हैं, मतलब आपको सारा फैक्ट पता चल गया, नकल हो रही थी, नकल हो रही थी और पकड़े गए तो भाई पकड़े गए, फ्लाइंग स्क्वाड ने पकड़ा, तो पारदर्शिता और वस्तुनिष्ठता। लेकिन दूसरी तरफ क्या हो गया, अगर आपने उनको पकड़वा दिया तो महाविद्यालय का फंड, बिजनेसमैन बोलेगा कहीं का पैसा, हमारा जो लल्ला है उसको तो आपने रेस्टिकेट करा दिया। नेक्स्ट, न्याय। न्याय कहां हुआ, न्याय का प्रश्न निहित है इसमें। साहस है इधर, साहस का मुद्दा है, क्या करोगे, साहस दिखाना पड़ेगा। दूसरा, भ्रष्टाचार है इधर। एक तरफ उनको बचाते हो तो भ्रष्टाचार है, और दूसरी तरफ बाकी बच्चों का भी तो भविष्य है, बनाम मानव पूंजी का मुद्दा हो गया। और ऐसा नकल वाला बच्चा पढ़ के जब सिस्टम में जाएगा, आप एक बात बताओ, जब नकल वाला बच्चा सिस्टम में अंदर घुस गया, वो तो खुद ही नकल करके आया है, तो औरों को तो क्या वो अच्छाई देगा। तो भ्रष्टाचार बनाम मानव पूंजी।
नेक्स्ट, अंतरात्मा का संकट। अंतरात्मा का संकट, अगर आपने उसको बचा भी लिया, आप बोलोगे जिंदगी भर, हम्म, प्रधाना उप प्रधानाचार्य जी, जिंदगी भर आपने अपने मूल्यों के हिसाब से ईमानदार उप प्रधानाचार्य रहे हो, एक शिक्षक रहे हो, सिर्फ एक प्रिंसिपल की पोस्ट के लिए आपने अनुचित कार्यों को बढ़ावा दे दिया, कैसे आएगी रात की नींद? क्राइसिस ऑफ कॉन्शियंस हो गया भाई, अंतरात्मा का संकट है ये। और कॉलेज को दीर्घकालिक रूप से फायदा है या नुकसान? आप एक चीज बताओ, चलो मैं आपसे एक प्रश्न पूछता हूं, अगर अब उन दो नकलची बच्चों को आपने बचा लिया, कॉलेज को लॉन्ग टर्म में बेनिफिट है या लॉस है? लॉस है। पब्लिक सब बोलेगी यार भ्रष्टाचार वाला कॉलेज है वो तो, उधर तो अमीरों के बच्चे पास होते हैं, वो पढ़ाई वढ़ाई कुछ नहीं है, और बाकी छात्र डिमोटिवेट हो जाएंगे, वो बोलेंगे पढ़ाई किस काम की है पढ़ाई, हम साल भर मेहनत करते हैं तब जाके हमारा साठ प्रतिशत सत्तर प्रतिशत नंबर आता है, ये भाई साहब बैठते हैं, इनके सामने किताब खुल जाती है, व्याख्याता जी आते हैं और ये नाइन्टी परसेंट लेके टॉप मारते हैं। तो अब उपलब्ध विकल्प, तो हमारे सामने ये नैतिक मुद्दे हैं। प्रश्न में पूछा था ना कौन कौन से नैतिक मुद्दे हैं, इन पे चर्चा करो। <clears throat> तो हर एक पे चर्चा करनी है आपको, साधन बनाम साध्य है। आप इसमें बताओगे कि शिक्षा, शिक्षा का उद्देश्य एक गुणवत्तापूर्ण व्यक्तित्व का निर्माण करना है, लेकिन अगर गलत तरीकों से आप उस शिक्षा की प्राप्ति करते हो तो वो उद्देश्य हमारे पूरे नहीं होंगे, तो इस पे चर्चा कर देना। दूसरा, क्योंकि उसने चर्चा बोला है बेटा, देखो साफ बोला है चर्चा कीजिए मुद्दों पे। दूसरे पे बोलना है सत्यनिष्ठा क्या होता है, बिना किसी दबाव के अपने कर्तव्यों का निर्वहन करना है। लेकिन उप प्रधानाचार्य जी के सामने एक ऐसी स्थिति है कि उनका प्रधानाचार्य पद पर पदोन्नति तभी होगी अगर वो फ्लाइंग स्क्वाड वाले मुद्दे को सुलझा देते हैं और कॉलेज की छवि को बचा लेते हैं और उन दोनों बच्चों को भी बचा लेते हैं। तो एक और अन्य मुद्दा हो गया कि वो अपने निजी हित के लिए उन्होंने अपना दबाव के साथ काम किया। तीसरा, महाविद्यालय फंड बनाम पारदर्शिता और वस्तुनिष्ठता।
तो इस case study में स्पष्ट से नजर आ रहा है कि फ्लाइंग स्क्वाड ने उन दो बच्चों को अवैध अनुचित तरीकों का इस्तेमाल करते हुए पकड़ा है। तो वस्तुनिष्ठता यानी कि फैक्चुअल बेस पे हम ये कह सकते हैं अनुचित कार्यविधि थी। और अगर उस स्थिति में अगर उस स्थिति में उनको पकड़वा दिया जाता है तो क्योंकि उन बच्चों के पेरेंट्स राजनीतिज्ञ है और बिजनेसमैन है, तो भविष्य में महाविद्यालय के फंड को एक समस्या हो सकती है। ये एक एक दो दो लाइन लिख देना। <clears throat> अब इसमें एक और मुद्दा है, न्याय का प्रश्न क्या है। न्याय का प्रश्न क्या है कि सभी को बराबरी का मौका मिले, समाज में स्थिरता की स्थापना हो, लोगों का व्यवस्था के प्रति यकीन बढ़े। लेकिन अगर इन दो बच्चों को बता बचा दिया जाता है तो न्याय का प्रश्न प्रश्न चिन्हगत हो जाएगा। फिर साहस, क्योंकि मैं व्यक्तिगत जीवन में उप प्रधानाचार्य जी एक ईमानदार व्यक्ति रहे हैं और उन्होंने हमेशा शिक्षा के मूल्य को समझा हुआ है, लेकिन अब ऐसी स्थिति आ गई कि उन्हें अपने बौद्धिक साहस का परिचय देना होगा, या अगर उसको समझौता करते हैं तो वाइस प्रिंसिपल का पद मिल जाएगा। उसके बाद भ्रष्टाचार बनाम मानव पूंजी, मैंने फिर इंट्रोडक्शन में लिखा था किसी भी समाज और व्यवस्था को बदलने में वहां के मानव संसाधन का महत्वपूर्ण रोल होता है, भूमिका होती है। लेकिन जिस तरह की गतिविधि इस case study में देखने को मिल रही है वो एक भ्रष्टाचार, वो भ्रष्टाचार का कृत्य है और उससे कदापि मानव पूंजी का निर्माण नहीं होगा और बाकी सारे बच्चे भी उससे क्या होंगे, हतोत्साहित होंगे। फिर अंतरात्मा का संकट, अगर मैंने इस स्थिति में उप प्रधानाचार्य जी ने उन दोनों बच्चों को बचा लिया तो उनको क्या होगा, एक शिक्षक के रूप में क्या उन्होंने ये सही किया, ये हमेशा उनको अंदर ही अंदर ये भावना कचोटती रहेगी। कर दिया हमने चर्चा, क्या दिक्कत हुआ? एक दो तीन चार पांच छह सात, सात लाइन थे और दो दो लाइन में इनको एक्सप्लेन करना है। <clears throat> कर दोगे एक्सप्लेन या नहीं? कर देंगे, बच्चे बोल रहे हैं सर हम कर देंगे। अब तो ये हो गया। अब सेकंड ऑप्शन पे आते हैं, बी पे। बी वाला क्या कहता है सुनो, बी वाला कहता है उप प्रधानाचार्य जी के सामने कौन से विकल्प है और कितने विकल्प है और उसका परीक्षण कीजिए और आप कौन से विकल्प को अपनाओगे। देखो इस सिचुएशन में कई बार तो आपके पास छह सात विकल्प हो जाते हैं, तीन चार विकल्प हो जाते हैं। इस सिचुएशन में प्रधानाचार्य जी के पास उप प्रधानाचार्य जी के समक्ष विकल्प क्या है? उप प्रधानाचार्य के समक्ष उपलब्ध विकल्प। बताओ पहला विकल्प तो क्या है भाई? दो ही काम कर सकता है इस सिचुएशन में, दो ही विकल्प है, या तो फ्लाइंग स्क्वाड से उनको बचा ले या उनको पकड़वा दे, तीसरा कोई विकल्प नहीं है। स्टेटस को तो क्या भाई, फ्लाइंग स्क्वाड ने पकड़ लिया, दो ही विकल्प बचते हैं आपके पास, बचते हैं या नहीं? पहला विकल्प क्या है? पहला विकल्प क्या है? पहला विकल्प दोनों, दोनों छात्रों एवं वरिष्ठ व्याख्याता को बचाने के लिए फ्लाइंग उड़न दस्ता है ना, उड़न दस्ता फ्लाइंग स्क्वाड के साथ क्या कर सकते हैं, एक समझौता कर सकते हैं। क्या करके? लालच, लालच देकर समझौता। फ्लाइंग स्क्वाड को बोलेंगे आपको क्या मिलना है ये बताओ, ये दो बच्चे हैं मासूम से बच्चे, ये साल भर पढ़े नहीं, ठीक है नहीं पढ़े, ये बदतमीज है, मैं मारूंगा इनको आपके जाने के बाद, तीन चार लगाऊंगा मैं इनको। और ये हमारे सीनियर व्याख्याता भी, ये दिल के बड़े भावुक है, बच्चों का दर्द इनसे सहन नहीं होता, मैं इनको व्यक्तिगत रूप से जानता हूं, मैं सिर्फ कहानी कैसे समझाएंगे, कह रहे कह रहे नहीं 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 ऐसे नहीं होगा, आप, आपको क्या मिलना है इस विजिट का दो हजार रुपये, हम आपको दो लाख रुपए देंगे, आप आराम से बाओ जाओ और चले जाओ। बच्चे कह रहे सर वो मासूम कैसे हो गए? वो तो समझाने के लिए मासूम बनाया जा रहा है ना, समझौता करने के लिए मासूम दिखाया जा रहा है। वाइस प्रिंसिपल साहब वहीं दो मारेंगे, अरे लल्ला तेरे को पहले ही बोला था पढ़ ले। तो इसका बेनिफिट क्या होगा, इसका पॉजिटिव क्या होगा, आप ये बताओ, इसका लाभ क्या है, अब इसका नुकसान क्या है, क्योंकि वो आपसे आलोचनात्मक विश्लेषण करवा रहा है।
बताओ मुझे इसका लाभ क्या होगा? पहला, निजी हित सुनिश्चित हो गया है ना, वाइस प्रिंसिपल साहब प्रिंसिपल बनने के लिए तैयार, निजी हित सुरक्षित या सुनिश्चित हो गया। दूसरा, महाविद्यालय की छवि बचा ली आपने, महाविद्यालय की छवि आपने बचा ली, शॉर्ट टर्म में तो बचा ही ली आपने, शॉर्ट टर्म में तो बचा ही ली। आपका क्या होगा? प्रबंधन, <clears throat> प्रबंधन, राजनीतिज्ञ व बिजनेसमैन के साथ बेहतर संबंध हो जाएंगे। आपने उनके बच्चा को बचाया है, कल को राजनीतिज्ञ महोदय आपकी कोई भी मदद कर सकते हैं, कोई भी समस्या आए तो आपको बचा सकते हैं। और कॉलेज को फंड की दिक्कत नहीं होगी, है ना, कॉलेज फंड समस्या का समाधान हो जाएगा। नुकसान क्या है इसके? नुकसान बताओ, नुकसान कौन बताएगा? नुकसान क्या है इसके? पढ़ने वाले बच्चों का मनोबल टूटेगा, पहला, पढ़ने वाले बच्चों का मनोबल टूटेगा। टूटेगा या नहीं? आपने यार साल भर मेहनत की, पढ़ रहे थे, क्लास अटेंड कर रहे थे, इतना बुक किया, इतना नोट्स बनाया, सब कुछ किया, और एक आया चीटिंग करके आपसे बढ़िया नंबर ले लिया, आपको लगे काहे को पढ़ रहा हूं मैं। और वो जो गेट पे बैठे हैं स्टूडेंट यूनियन वाले, छात्र संघ, अगर आपने समस्या का समाधान नहीं किया तो छात्र संघ द्वारा विरोध प्रदर्शन।
को बढ़ावा, उससे भी तो आपकी कॉलेज की छवि को नुकसान पहुंच सकता है। इधर फायदा है शॉर्ट टर्म में, तो लॉन्ग टर्म में नुकसान है। फिर आप तो बड़े ईमानदार थे, आपकी सत्यनिष्ठा, साहस, ईमानदारी को झटका, है ना। और क्या होगा, रात को जब सोएंगे वाइस प्रिंसिपल साहब सदमे में बैठे हैं, वाइस प्रिंसिपल मैम और घर के बच्चे बोल रहे पापा आपको तो खुश होना चाहिए था, आप प्रिंसिपल बन गए, आप दुखी क्यों हो? वो किसको बताए अपना दर्द कि मैं क्या करके आया हूं। भ्रष्ट गतिविधियों को कुछ भी लिखो, आप भरो भाई इसको, है ना, आपके पास ढाई सौ शब्द है, और दो चार इसमें भी लिख दो, दो चार इसमें भी लिख दो, लिखो ऐसे। समझ में आया? दूसरा विकल्प क्या है आपके पास? दूसरा ये लिख लिया आपने, इसमें दो चार पॉइंट और ऐड कर लेना, अपनी ओर से कर लेना। न्याय की स्थापना नहीं है, अधिकारों का उल्लंघन है, लिखो यहां पे। अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख नहीं हो रहा, जो भी लिख सकते हैं लिखो। फिर दूसरा विकल्प क्या है इनके पास? दूसरा विकल्प, दूसरा विकल्प क्या है कि उड़न दस्ते को, उड़न दस्ते को उसके कार्य के ईमानदारी पूर्वक निर्वहन में मदद करें। बोले भाई मैनेजमेंट जाए अपनी जगह, बच्चा जाए अपनी जगह, ये गलत एक्ट है, ये इस एक्ट को टॉलरेट नहीं करेंगे। आप अपना काम करो, अपनी रिपोर्ट बना के देके जाओ, भेजो यूनिवर्सिटी को। तो इसका लाभ क्या होगा?
लाभ क्या है इसका? भविष्य में इस प्रकार की गतिविधियों पर रोक, इस प्रकार की गतिविधियों पर रोक लगेगी या नहीं बताओ? सबको आएगा भाई, पॉलिटिशियन का और बिजनेसमैन का बच्चा भी नहीं बच, बख्शा उन्होंने, कोई नहीं बचेगा। कॉलेज छात्रों का मनोबल बढ़ेगा, ठीक है। मानव पूंजी का सृजन होगा या नहीं? आपका अंतरात्मा का संकट समाप्त हो गया, आपका अंतरात्मा का संकट है वह समाप्त हो गया। आपका व्यक्तिगत नैतिक मूल्य की स्थापना की आपने वहां पे, साहस, ईमानदारी, सत्य निष्ठा सब दिखाया आपने, लेकिन नुकसान बहुत है भाई इसके, नुकसान बहुत है। नुकसान क्या है बताओ? हाँ, नुकसान क्या है इसके बताएगा कोई? भाई वाइस प्रिंसिपल से प्रिंसिपल नहीं बन पाएंगे, निजी हित को, निजी हित को नुकसान हो गया। प्रधानाचार्य के पद पर, प्रधानाचार्य पद पर प्रोन्नति नहीं, और हो सकता है, हो सकता है जॉब लॉस हो जाए, वो वाइस प्रिंसिपल से भी हटा दिया जाए, रोजगार की भी हानि हो सकती है उनको। मैनेजमेंट बोलेगा भाई नहीं, दिमाग थोड़ा सटक गया है हमारे वाइस प्रिंसिपल साहब का, कुछ दिनों उनकी छुट्टी की जरूरत है, और बाद में बोलेगी जाओ आप अपना घर पे बैठो। दूसरा, दूसरा क्या है, महाविद्यालय को फंड नहीं मिलेगा, महाविद्यालय फंडिंग प्राप्त करने में समस्या होगा या नहीं? महाविद्यालय की छवि खराब हो जाएगी।
ठीक है, और लिखो नुकसान क्या है, स्थानीय राजनीतिज्ञ और बिजनेसमैन के साथ खराब संबंध, उनको टॉर्चर भी किया जा सकता है। लिखना यहां स्पेस कम है, लिखना यहां पे, उनको जोखिमों का सामना करना पड़ सकता है। बहुत सारी चीजें आप इसमें लिख सकते हो, कोई ऐसा बड़ा दिक्कत नहीं है। अब, अब क्या पूछ रहा है क्वेश्चन में, देखो आप कौन सा विकल्प अपनाएंगे और क्यों, बताओ कौन सा विकल्प अपनाओगे स्टूडेंट्स, आपको क्या लगता है क्या करना चाहिए, विकल्प एक के साथ जाए या विकल्प दो के साथ जाए? विकल्प दो, चलो देखते हैं क्या है। अब उप प्रधानाचार्य द्वारा विकल्प दो का चयन किया जाना चाहिए क्योंकि, बताओ क्यों। पहला, पहला क्या है, एक गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रणाली की स्थापना करता है, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रणाली एवं मानव पूंजी का सृजन होगा, होगा या नहीं?
और पारदर्शिता, सत्यनिष्ठा, साहस एवं उत्तरदायित्व से युक्त मूल्यों की स्थापना होगी या नहीं? स्वस्थ प्रतिस्पर्धा का, स्वस्थ प्रतिस्पर्धा का, प्रतिस्पर्धा की स्थापना। पूरा उस वाले विकल्प में तो कंपटीशन ही खत्म हो गया, बच्चा डिमोटिवेट हो गया। और याद रखना, किसी भी व्यवस्था में जितना अच्छा हेल्दी कंपटीशन होगा वो व्यवस्था के लिए उतना ही बेहतर होगा। स्वस्थ प्रतिस्पर्धा की स्थापना और साधन साध्य पवित्रता के अनुरूप है। साधन साध्य पवित्रता के अनुरूप है। और क्या लिख दो, दो चार लाइन इसमें, कंक्लूजन भी लिखना है, कुछ कंक्लूजन के लिए भी बचा के रख लेना। तो इसको लिखने के बाद और दो चार पॉइंट जो आपको लिखने हैं लिख देना। उसके बाद हम आते हैं कंक्लूजन पे। अब हम आते हैं निष्कर्ष। निष्कर्ष में आप बताओ क्या लिखोगे, क्योंकि आपने ऑलरेडी काफी सारी चीज तो लिख दी। निष्कर्ष लेकिन लिखना जरूरी है। निष्कर्ष कैसे लिखेंगे? गांधी जी ने, किसी का स्टेटमेंट हो लिख दो, गांधी जी ने एक बार कहा था कि बिना चरित्र के शिक्षा एक पाप है। याद है गांधी जी के सात पाप? नॉलेज विदाउट कैरेक्टर पाप है।
जिससे कभी भी एक स्वस्थ समाज और राष्ट्र का निर्माण नहीं किया जा सकता। यहां पे लिख देना, बिना, इसको अंडरलाइन कर देना, बिना चरित्र के शिक्षा पाप है। कैसा रहा बताओ? अरे भावी अधिकारियों कुछ तो बता दो। ethics case study का कुछ कुछ डर कम हो रहा है या नहीं हो रहा? बच्चे कह रहे सर बहुत मजा, मौज मौज कर दी है, मौज हो गई है। बेसिकली बेटा बहुत आसान है, मैं हमेशा ही बोलता हूं एक टीचर का काम होता है आपकी मुश्किलों को आसान करना, और मेरा निरंतर प्रयास यही है कि मैं आपके जीवन में इस यूपीएससी की तैयारी के दौरान जितनी भी समस्याएं हैं उन समस्याओं का तो समाधान करूं ही करूं और आपके एक बेहतर व्यक्तित्व के निर्माण में भी मेरा योगदान हो। चीज़ें आपको जटिल ना लगे। अगर मेरे होते हुए भी चीज़ें जटिल हो गई तो फिर मेरे होने का फायदा नहीं है। इसलिए गुणवत्ता का आश्वासन है। आपने सिर्फ प्रैक्टिस करनी है बेटा इन सारी चीजों की, सिर्फ प्रैक्टिस। आप जैसे ही दो, मेरा मेरा यकीन मानो दो हजार तेरह चौदह से लेके 2021 की अगर आपने सारी case study लिख ली ना बेटा, कोई नहीं रोकेगा आपको ethics में। वो case study कर लेना और मेरे लेक्चर्स कर लेना, 250 में से कोई नहीं रोक सकता आपको कि मिनिमम है 120 बेटा, याद रखना मिनिमम, मिनिमम है 120, मिनिमम है ये, स्काई इज द लिमिट है, लेके जाओ, बाकी आपका इंडिविजुअल पोटेंशियल है। कोई बच्चा 125 लाएगा, 130 लाएगा, कोई 135 लाएगा, कोई 140 लाएगा, जिसकी जितनी भूख है फिर वो उतना ही खाएगा।
बच्चे कह रहे हैं कि सर ये क्लास 2023 में भी मदद करेगी। जब तक यूपीएससी का सेम सिलेबस है, जब तक यूपीएससी के एग्जाम में ethics का पेपर है, तब तक ये क्लास आपकी हेल्प करेगी। अगर ये 10 साल तक है तो 10 साल तक हेल्प करेगी, और ये 20 साल तक है तो 20 साल तक हेल्प करेगी। तो एक और case study है 2021 की, ये, ये आपको पूरा पीडीएफ बेटा मैं टेलीग्राम चैनल पे दे दूंगा। You will get this PDF on my Telegram channel. Telegram पे मिल जाएगा आपको, टेलीग्राम चैनल पे। और आज जो हमारा इवनिंग का 5 पीएम वाला session है उसको मैं नहीं लूंगा। कारण ये है कि मैं चाहता हूं कि आज मैंने आपको case study कराई है, अभी आपको इस पीडीएफ में 4-5 case study और मिलेगी। ये आपको मैं टेलीग्राम चैनल पे दे दूंगा, जो मेरा Unacademy अंडरस्कोर Naveen Tanwar ये टेलीग्राम चैनल है, उसको ज्वाइन कर लेना। ये पीडीएफ आपको उस टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी अभी आधे घंटे के अंदर ही। और फिर आप जो बाकी case study बची हुई है, ये वाली case study हो गई, ओके, फिर एक case study ये हो गई, एक case study ये हो गई, एक case study ये हो गई, एक case study ये हो गई। इन सब case study में से आप किसी भी एक case study को लिखे और उसको कल हम जो स्पेशल क्लास है आंसर राइटिंग वाली उसमें हम चेक करेंगे। Ethics की केस स्टडीज को आने वाले एक हफ्ता ethics की case study हम चेक करेंगे स्पेशल क्लास में, ताकि आपके अंदर का डर और ज्यादा खुल जाए। मैं आपको मॉडल आंसर्स दूंगा, आपकी कमियां बताऊंगा, आंसर राइटिंग में आप कहां गड़बड़ कर रहे हो वो सुधारने में मैं आपकी हेल्प करूंगा उधर। समझ में आ गया? बस ध्यान रखें कि 19 जुलाई, आने वाली 19 जुलाई से ज्योग्राफी ऑप्शनल लॉन्च हो रहा है मेरा अनअकैडमी प्लस पे। तो आपने क्या करना है, NAVEEN1 रेफरल कोड को इस्तेमाल करके अनअकैडमी का Subscription लेना है, NAVEEN1। और जिन बच्चों के मन में डाउट रहता है ना सर ये जो ज्योग्राफी ऑप्शनल हिंदी माध्यम में अच्छा है, अंग्रेजी माध्यम में अच्छा है, बेटा जहां नवीन सर आ जाते हैं ना, हिंदी और इंग्लिश की कहानी खत्म हो जाती है। ओके, तो आप इस बात से निश्चिंत रहे कि आपको कोई समस्या आने वाली है। तो आप इसको 19 जुलाई से पहले आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हो। अभी 15 जुलाई तक तो 15% का डिस्काउंट का ऑफर भी है, उसका भी आप बेनिफिट ले सकते हैं। तो उसके साथ ही आ, कल, आज तो हमारी आर्ट ऑफ आंसर राइटिंग नहीं होगी, आर्ट ऑफ आंसर राइटिंग आज session नहीं होगा, कल होगा session इवनिंग में 5 बजे। और जो कल की मेरी क्लास होगी, मैं याद बता देता हूं, कल जो हमारा इंडियन सोसाइटी वाली क्लास होगी, इंडियन सोसाइटी की जो कल क्लास है वो कल बेटा लेक्चर नंबर 18 है शायद हमारा, वो 2 पीएम पर होगी।
2 पीएम पर होगी ये क्लास, याद रखना 2 बजे। कल 1:30 बजे क्लास नहीं होगी, कल क्लास का टाइम है 2 बजे, तो आपको मैं पहले ही बता दे रहा हूं। अनअकैडमी अगर Subscription आप लेते हो तो ज्योग्राफी ऑप्शनल में ना अनअकैडमी प्लस पे अवेलेबल है। ethics का कोर्स भी कंप्लीट है अनअकैडमी प्लस के ऊपर। आप मेरा रेफरल कोड NAVEEN1 इस्तेमाल करके अनअकैडमी का Subscription ले सकते हैं। और आपको समझ में आ गया होगा कि नवीन सर का रेफरल कोड और मेरी गाइडेंस कितना मैटर करेगी आप लोगों के इस एग्जाम में। बिल्कुल स्मूथ हो जाएगा सारा सब कुछ, एक शानदार अप्रोच आपको मिलेगी। तो ये रेफरल कोड आप इस्तेमाल कर सकते हैं जब भी आप Subscription लेंगे। एग्जैक्टली सेम अप्लाई होना जरूरी है। ये कुछ फ्री क्लासेस है, डिजास्टर मैनेजमेंट, एसे राइटिंग, नैतिकता की अदालत, ये आप अनअकैडमी लर्नर ऐप पे अवेलेबल है, फ्री में डाउनलोड करो और इन क्लासेस को देख लीजिए। और 14 मई से हमारा नया बैच लॉन्च हो रहा है, और 14 जुलाई है, नॉट मई, सॉरी, 14 जुलाई से 2023 और 24 के लिए हिंदी, इंग्लिश, बाइलिंगुअल तीन तरह के बैचेस है अनअकैडमी के पास, वो लॉन्च हो रहे हैं, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। Subscription जो बच्चा लेता है मिनिमम 1 ईयर का, उसको 20 किताबें भी अनअकैडमी उसके घर भेजता है। बहुत अच्छा कंटेंट है उन बुक्स का, आप उनको जरूर पढ़िए। उसके साथ ही साथ अनअकैडमी बहुत जल्दी आपका एक्सपीरियंस को अपग्रेड करने वाला है, कुछ नया होने वाला है आप लोगों की तैयारी में, तो आप स्टे ट्यून बने रहना अनअकैडमी के साथ। अभी तो इंडिया में ऑनलाइन अनअकैडमी के अच्छा प्लेटफॉर्म और क्वालिटी, ये आप भी इस बात के साक्षी हो कि कहीं नहीं मिलने वाली आपको। तो बस पढ़ते रहिए और बने रहिए हमारे साथ। आज का session यही समाप्त करता हूं। उम्मीद करता हूं कि आ, आपको session पसंद आया होगा। पसंद, पसंद आया है तो इसको लाइक करना, शेयर करना और मेरे टेलीग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, Unacademy underscore Naveen Tanwar। बाकी कल मिलते हैं दोपहर 2 पीएम और इवनिंग में 5 पीएम पर। तब तक अपना ख्याल रखना। Bye, take care.